तो कि नमस्कार दोस्तों मैं विजय स है हुए कि भुश्य की बात कि आज हमारे साथ जो फ्रिम के एक्टर है वह बहुत ही ऑच्चे एक्टर है फिल्मों के एक्टर तीवी केक्टर हैं और सबसे बड़ी बात है कि भुस्पूरी फिल्मों में एक छत्र राज करते हैं एजे खलनाएक तो दोस्तों आजे मिलते हैं संजैर पांडे जी से सब्सक्राइब भाई कैसे हैं थैंक यू बढ़िया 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 बहुत बढ़िया और बहुत खुशी हो रही आप से मिलकर जी तो पहला प्रस संजैर भाई यह है कि आप आजम गर्के थे मhouse कि साथ में नाम एं संजै पांडे जी संजैर पांडे जी कुछ अपने अपने बच्पन के बारें बताईए और आप तेरे साल की उम्र में आपने एक ठीटर ग्रुप बनाए तो एक्टिंग के शुरुवात कब और कहां से उसके बारें कि एक्षुली मैं रहा तो बच्वन से MP में हूँ पापा मेरे जॉब करते थे मत्यप्रदेश में एक जगह है कटनी उस वक्त तैसील था बाद में जिला हो गया वो और चुटियों में हम गाउं आया करते थे तैसा सिए हमारे स्कूरी की शूटियां होती तो हम बाउं आते थे सप्क्त की बगरा शादी का सीजन और यह देखने जाते थे तो वो नोटंकी जो में देखता था तो घर पे आकर उसको परफॉर्म करता था और रात को बहुत दूर दूर तर जाते थे नोटंकी देखने प्लस अपने शहर में कट्नी में दुर्गा पूजा होती थी हमारे यहां तो दुर्गा पूजा में जो दिन तक नाटक चलते थे वो बैंगाली में होते थे वो हिंदी में नहीं बंगला में होते थे तो बंगला नाटक देखते थे हम लोग प्लस यही सब दी चीजें जो मैं देख रहा था अपने आसपास जो कल्चर मैं यह नहीं कह सकता कि मैंने किसी यक्ति विश्य से इंस्पाइड हुआ या मैं फिल्मों से इंस्पाइड हुआ ऐसा भी नहीं है मुझे यहीं आसपास से प्रेणा मिली मेरे पिता जी एकसर मज़ाग में बोलते हैं साहत użyं कोई हैं तो ऐसा भी मिरे रिश्य्डाइं कोई था मेरे इन कोई नहीं को मुझे मैं सोचता हूं तो मुझे पता नहीं कहां से था हिर्णि के हमारे शेहर मं नाटक के कोई माहूल नहीं है सब नौज़गः इननाटक होता और फिर कभी कुछ ऐसा नहीं था लेकिन मैं खुद सोचता हूं तो कहां से मेरे अंदर ही आया मुझे क्यों लगा कि मुझे नाटक करना है और मैंने आपने सही बोला मैंने 13-14 साल की उमर में अपना गुरूप बनाया अपने गुरूप के अपने साथ के लड़कों को लेकिए मैंने का वो दोस्ते बिचारे दोस्ती में कुछ बोले नहीं और गुरूप में आ गए तो संप्रिशन नाट्यमंच के नाम से मैंने अपना गुरूप बनाया चौदार साल की उमर में यहां से वागु पहला नाटक का कौन से किया 13 साल की उमर में आपने पहले तो पहले तो मैंने स्कूल में किया ता ज़्में क्लास फिप्त में था और वो कोई नाटक नहीं था हमारे जवालकुर के दो जैसे स्टेंडब कॉमेडी होती है उस तरीके से दो कॉमेडी करने वाले बहुत सीनियर एक्टर थे जिनका नाम था कुलकर्णी बंधू जबलपूर के थे उनका मैंने देखा था कॉमेडी शो जोनों भाई मिलके करते थे कुलकर्णी बंधू वो मुझे याद हो गया था वो मैंने घर पर आके लिखा उसको पहली बार खुडड़िट किया क्लास फिफ्त में उसके बाद फिर मैंने सीधे तिन चार साल बाद जब मैंने गुरूब बनाया अपना तो उसमें पहला नातक हमने लिखवाया था किसी से जिसका नाम था प्रतिकार और हमें बहुत किया था तो हमें जो समय में आया हमारे शेहर में तो स्मूर्ण बी नहीं मिलती थी धाड़ी कोई समान नहीं मनें अपने इंट्रेवी में बताया कि मैंने एक बार दाडी तो फेविकॉल से लगाई थी और किसी ना आइडिया दिया है कि चेहरे पर गोन लगाओ और गोन के ओपर चैपत्ती छिड़क दो तो दूर से दाड़ी वाला लूक आता है वो तो हमने वो एक्सपरिकेंट में किया तो पहला नाटक जो हमने किया था वो था प्रतिकार और हमने बहुत दिनों तक जब तक अब बहुत था नहीं थी मेरा मकसद था कि चलता रहे जो लड़के जोड़के लाया हूँ वह भागने ना भाए मेरे पास से इस चक्रवे करता रहा है पिल्किल हां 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 अ संध्य बाइब बीच मेरा नेटवर्क चला जाता है तो अगर कड जा तो आप कंटिन अब बहुत था नेटर भुपाल से भी किया तो वहां किस गुरूप के साथ आप जोड़े रेगो हां है बहुत अब हमारे बंसी कॉल जी है उनका गुरूप है रंग दूशक और वहां मैंने जाइन किया उसके पहले मैं 94 में जिसाल मैंने रिजूशन किया 94 में मैं एक एक महेश्वर में मध्यप्रदेशन बड़ा धार्मी के साल महेश्वर महेश्वर में वर्क्षोप लगाए दिने जिस जो 40 दिन की वर्क्षॉप थी और उसमें करीब 30 बच्चे थे 20-25 बच्चे थे अलूबर MP से तो मेरे शहर से मुझे सलेक्ट किया गया था कच्मी से और मैं गया था और मेरे एक मित्र थे वाज एनसबी में है सदानान पाटिल हम दो लोग गय थे उस वर्क्षॉप में और वो वर्क्षॉप के डिरेक्टर से बंसी कॉल जी बंसी जी ने उस शो के बाद जब वर्क्ष अक्टूबर 94 में हमारी वर्क्शॉब जुलाई से लेकर अगस तक चली थी और हम मैंने अक्टूबर में 94 में बंसी जी का गुरूप रंग विदूशत जोईन कर लिया था क्या पॉद्ध जी अच्छा इसके बाद जब आप चेटर करते करते आपको कब लगा कि अब मुझे मुंबई जाना चाहिए फिल्मों में काम करें कि आख सच बताओ तो हिम्मत तुम्हें बहुत दिनों तक नहीं जोटा पा रहा था कि आख सब्सक्राइब जोटाइब जोटाइब जोटाया रामा स्कूल में है पासाउट है मतलब वो बुले यार मंबई चलते हैं उनका कोई जान पहचान वाला था नी मेरे पास सूटकेस रखने की एक जगह थी डोंबी वली में अच्छा मेरे गाओ के हमारे परोसी हैं जैसवाल फैमिली वह रहते हैं वहां पर उनके रेस्टों चलते हैं और उनका अपना घर है वो लो हमें बहुत मानते हैं मैं जब सन अब्बे में मैं एक बार बॉम्बे घूमने आया था तो भी उनी कि घर पे रुका था दोंबी व अब बॉले यार मेरा तो कोई नहीं जानने वाला बंबी में तो तुम्हारे साथ ही चलना होगा चलो भाई तो उनके कहने पर मैं चला आया और उस तो बोले अब कितना कितना सीखते रहोगे मुझे लगता था और सीख लूँ और कुछ जान लूँ क्योंकि मैं हमेशा कहता बंबई बाजार है और बाजार में प्रोडेक्ट भिकता है बनता नहीं है मुझे लग रहा था मैं अपने शहर में और इस प्रोडेक्ट को मतलब खुद को और मजबूत कर लूँ तब मुम्बई जाओं पूरी जिम्गी पड़ी है एक बात हमेशा मेरे पापा कहते हैं कि पहणने की और सीखने की उम्रोती उसके बाद आदमी फिर काम करता है हमारे गुरु जी भी कहते हैं जब आदमी करने लगता तो सीख नहीं पाता इसलिए जब काम नहीं होता है तब वह सीखता है मुझे और और सीख लें लेकिन चला आया आया फिर वापस चला गया यहां पाइक अधियों कुरें और हमें अंगे बाद इस्वाटियों में अड में आया था है अग्षा कि आधि टीन मैंने रहे के फिर चला गया अच्छा अच्छा मैंने का पूरी तजारी जाओंगा और मैंने और मैं था और सदोन पार्टिल हमारे एक मित्रा और थे मानो कॉल हमने कहा भाई अब घर चलो और वापस आओ तो अपने साथ एक एक दोस्त लेकर आओ रूमेट लेकर आओ बड़ा घर लो और अच्छे से रहो ऐसे तो नहीं होगा तो फिर हम लोग वापस चले गए फिर हम आये नाइंटी एट में हम मतलब यह दो चार पांच लोग आये मुंबई और हमने घर लिया और वन भी अच्छा यवी प्रॉपर तेयारी से आएगी भाई रहने का टिकाना किसके बात है हुआ हां ऐसे नहीं स्टेशन पर सोना या फुटपॉट पर सो के हमको स्टार नहीं बनना था और वह वह यह लुट फैमी भी है लोगों कि अश्चे से स्टार नहीं बनता है इस प्रॉप्र पैक्ट है इस अजी मैं थोड़ा सा कमेंट्स पर देता हूं कुछ मारे करनवर्मा जी बोलते हैं जै नमस्कार कर रहें आपको मीता नमस्कार कर रही हैं और बुविद कुछाज जी लिए वेरी नाइज अरे गुविद कुछाज जी बोलते हैं कि मैं आपका बहुत बड़ा थैन बहुत इसमार्ट लग रहे हैं बहुत अच्छे लग रहे हैं आप पुनम जी आपको नमस्ते कर रहे हैं अनुज दिवेदी जी कैमरा में है वह आपको वेलकम नमस्ते कर रहे हैं दुर्गेश शर्मा जी है नंसुदंध ईसमारे काघ्सिश बहुत अच्छे केमरा मेंन है वह आपको नमस्कार कर रहे हैं抵ादी पंडित बोलते लेघ्स रादे रहे रहे हुए श्रमाच आपको नमशकार कर रही है है दुर्गेश जी है बहुत अच्छे कैमरामेन बोटेक संजेच जी और हमारे चेहते रारेकर विजया जी को प्यार बरा नमशकार नमसकार संजे भवु प्रुगेश बवु नमसकार जैद्रकाश यादों जी नमस्ते कर रहे हैं सुपा की बात है कि मनुझ भाउग जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हम लोग का सवागत कर रहे हैं और मुझे बड़ी खुशी है कि अभी नहीं आ पाया मैं तो पिंटु जी आपको नमस्कार कर रहे हैं पिंटु सिंग जी नमस्कार कर रहे हैं अरे पिंटु भाउग जी बोलते हैं कि मेरे फेवरेट एक्टर है संजेर पांडे जी क्या वाद है थांक्यू सो मच मनुझ जी यह जी भोजपूरी के मुझे लगता कि वनाब दव लोगों में से जिनको भोजपूरी इतिहास की बहुत अच्छी जानकारी है बहुत और से लेकर सारी सीजों की बिल्कुल एक्षिवर जैक्शन जो है मनुझ जी का इतना बढ़ जैक्शन एक बहुत बड़ा प्रेट फार्म इन्होंने बनाया है और बहुत बहुत खुब्सूरा तरीके से प्रेजेंट करते हैं यह अपने होज गैस्ट को बहुत अच्छा लगता हमका है बेलकुल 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 माइंड माइंड पंडी जी आपको नमशकार बोलन करें तो हम अब नेक्स प्रस्ट में चलते हैं पर मैं कमेंट्स पर होंगा थोड़ा सा और इधर तो लोगों की थोड़ा सा पिदराइए अव्य है यह थिक है थोड़ा सा और यह थोड़ा सा फिस पर हाँ थोड़ा सा आपने जो यह और जेंटल बूक कर दिया ने यह थोड़ा सा मामला मेरे लिए लगा कि बड़ा कमफ़टेबल हो जाता हूं तो आपको पहला काम कब और कैसे मिला है कि हाँ यह बात में बताना बहुत जरूरी समझता हूं कि मैंने आने के बाद मेरे खुशकिस्मती से मुझे दूबे जी मिल गए पंडिशेतो दूबे जी उनके गुरूप में एंट्री मिल गई अब जी और फिर वही बात कहते हैं आप जो चाहते हैं भगवानात की कहीं कहीं सुनता है तो मुझे लगा कि यार दूबे जी के साथ काम करने का मौका मिला है और यह पता नहीं कम मिलेगा दुबारा मौका जिंदगी में काम करने के लिए पूरी उम्र पड़ी है तो उनके गुरुप में जब जॉइन किया तो मैंने इस्टगल बंद कर दिया मैंने का मुझे सिर्फ सीखना है बहुत जानकार पीचर ते गुरुवी जी आज हमारे भीच नहीं है तो मैंने दो साल नाइंटी एट से लेके टू थाउजन तक हल्का फुल का श्टगल करता था लेकिन कोई काम वाम नहीं मिलना था मैं सिर्फ थेटर किया सीखने की कोशिश की दो साल जै उसी दॉरान हल्का फुल का टाइम जो मिलता था तो मिटिं अधिका बड़ा दौर था उस पर आया अंतराल जिसमें में लीड में थे ओम पूरी और जॉइसें दास गुपता जॉइसें के फ्रेंड का रोल था मेरा और वो पर सीड़ टेलिकास हुआ था दो अगस्त को और तो पहला सीड़ था मेरा अंतराल स्टार प्लस पर अच्छा अब संजय भाई सीरियल और हिंदी फिल्मों में काम करते करते आपको भोचपूरी फिल्मों की तरफ कैसे जुखाऊ है और आज आप एक वेत्सा बास्टा आया अग्यादम अग्याद में भोचपूरी में जुख भोचपूरी का दौर तो था नहीं उस वक्त भोचपूरी का दूसरा दौर जो कौनाल जी के बाद का दौर था वो खंडा हो चुका था गाहे बगाहे कुछ फिल्में बन रही थी तो बन रही थी और उस दौरान में एक सीरियल एटीवी ने अपने कुछ एटी उत्तर प्रदेश, एटीवी उत्तर प्रदेश भिहार एक चैनल था आठ उस चैनल के लिए एक सीरियल बन रहा था जिसके पूरूतर थे शारुक मिर्जा और जिसके डिरेक्टर थे राजकुमार आर पंडेजी तो मैं उसे मिला और वह सीरियल था पंचायत था आप अधि भोषपूरी-हंदी मिक्स था तो मैं से मिला और नहीं सकते हुआ हिरो नहीं के सकते हैं अपन्चायत में और राजकुमार जी मेरे काम से बहुत प्रभावित हुए तो उन्होंने जब पहले फिल्म मुन धरेक्शिए अधिया डोरी निवका कि आज जी संजेब भाई आपकी आवाज कट रही है पहली फिल्म जब उनको मिली तो उस फिल्म का नाम था कहिया डोली लेके आईबा तो उसमें उन्होंने मुझे विलन के लिए बुलाया राज जी और वो फर्स्ट मुवी थी मेरी जो 2002 में बनी कहिया डोली लेके आईबा और उसके बाद मैंने सीरियल कर रहा था और पैरलल फिल्म में भी कर रहा था दोजार एडो से लेके 2007 तक मैंने लुए भी एडोर आप से मुलाकात हुई थी कहानी घरगर की में बर्थ यह जी लेके ताहां इसमेक्टर का आवाज आ रही है यह एको अबादि आरी है अभी आई आई रही है आवाज क्यों नहीं आ रही हैं? अभी अभी आई अवाज? मेरे इसमें कुछ प्रॉब्लम है हाँ हलो? कुछ नेटवर्क का प्रॉब्लम हुआ शायद बस दोस्तों बस संजे जी हम से जुड़ जाएं फिर हम आगे हाँ आवाज आ रहे हैं सर्जे भाई आवाज आ रहे हैं। संजे भाई फिर से आप लॉगिंग होई हैं पिर से एक बार आप आए हैं बस दोस्तों संजे यहमारे बीच बस दो मिनिट में आ आ गये हैं अभी परफेक्ट परफेक्ट तो संजे भाई एक सब्सक्राइब आगे बढ़ता हूं आवाज आ रही है हलो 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 आवाज आ रही मेरी हलो संजे भाई आपकी आवाज नहीं आ रही है हलो है हलोद अपरम कि आधा अवारे है हलो हलो आपके आवाज नहीं आ रही है। कि हलो आपकी आवाज नहीं आ रहे हैं को अब आपकी आवाज नहीं हा रहये हैं कि इस तेखनी कल प्रॉब्लम मैं बस्सें दो मिनट कि हलो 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 कि आपके आवाज नहीं आ रही है तो दोस्तों संजर पांडे जी एक बहुत बड़ा नाम है फिर्म डेस्ट्री में भूश्पूरी इंडेस्ट्री में जिन्होंनों एजेख खलनायक एक हिस्ट्री बनाई है इनुन ने पर समारे बीच में हलो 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 कि आझालो हरो हलो मिंस नहीं आथा आपके नहीं आवाज आ रही है ह dużo हाट ह ह ए हESS हरो हलो हrand हमारे इसमें हलो अब आवागा आएवाज नहीं हा रही हाए हुस्थ अब आपकी आवाज नहीं आ रहे है अब फस्ट दोस्तों दो मिनट्ट मनोज भाई की आवाज में थोड़ी प्रावलम है दोस्तों संजर भाई इंडस्ट्री के बहुत बड़े नाम है इनोंने बहुत अच्छी सी फिल्में की और मैं जब आजमगर घर पर आता हूं तो जाता लोग भुच्पुरी फिल्मों की बात करते तो इसमें संजर जी का ना और एक बार हाँ है आवाज आ आ अभी आ अभी आई आवे अबी आई आभी आइवाज अपरफेट परफेट परफेट तो अप्लों में एक सर्प्राइज देता हूं आपको इसके बाद पिर हम लोग आगे बढ़ेंगे अब्सक्राइब स्वागत है साथ आपका अरे अच्छा था यह सब्सक्राइब अच्छा है सारे आजम गडिया एक ही जगह जमा हो गए क्या बात है सारे आजम गडिया बिल्कुल बिल्कुल और दोस्तों मैं महस सर्क के बारे मता दो किसी पर्चे के महताज नहीं है आप आजम पर जिले के लेकिन आज फिर इंडिस्टी में बहुत बड़ा नाम है एजे राइटर एजे प्रूसर एजे डारेक्टर तो मैं सर आपका बहुत स्वागत है सर आपका और जी तो संजे जी के साथ आपने बहुत काम किया है औ और संजे जी आपके पुराने दोस्ते हम लोग सबके तो कुछ उनके बारे में सर बताइए एक थोड़ा सा मैं रोक रहा हूं विजे बाबू आपको बिल्कुल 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 आया था फेस्बूक किसी ने सवाल किया था कि किस डिरेक्टर या पुनूसर की आपने स तो पहले तो मुझे कईयों के बारे में भ्रहम था, ये इनके साथ हूँ, ये मेरे बिना जिंदगी में कभी फिल्म नहीं बना पाएंगे, लेकिन वो भ्रहम मेरा उन लोगों ने तोड़ दिया, आज की डेट में, आज की डेट में मैं बोल सकता हूँ कि तश्मूट नजर न सबसे जादा फिल्म में इनके साथ सबसे जादा फिल्में नहीं की, सबसे जादा फिल्म में राश्कवार पांडे जी के साथ की है, 16 फिल्में की है, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता है कि उनकी हर फिल्म में हूँ, मगर यहां मैंने 6-7 फिल्में की हैं, लेकिन हर फिल्म में तो हम लोग मैं यह भी पता हूं को दोस्ती हम संजे को जानते नहीं ते जब कि यह भी आजमगर से हैं मैं भी आजमगर से हूँ तो हमारी पहली मुलाकात बड़ी इंटरस्टिंग सी रही थी तो अभी यह था कि जुनून और वह एकदम उस लेवल पर था कि कुछ तो करना है दोस्त आईसे तो नहीं चल सकती जितगी अब हिंदी पिच्चर बना नहीं सकते थे तो पता चला भुझपरी फिल्मों का दौर शुरू हो चुका था यह दो हजार पांच की बात है तो आपने पहली पिच्चर प्लान की घरदवार तो अभी क्या मैंने कहानी घरगर की कि सारे अर्टेस्ट थे तो उनके साथ मिलकर मैंने वह पिच्चर की प्लानिंग की सारे में रोल तो उनको चले गए थे लेकिन जो इंपॉर्टन्ट विलन का रोल था और वह भी मैं थोड़ा सा हिंदी टीवी करका हुआ था जिस तरह की बोच्परी फिल्में बन रही थी तो थोड़े से वह भी थे कि हम बोच्परी सिनेमा बदल देंगे और यह कर देंगे जवानी का जोश चलता है लाइफ के अंदर यह नहीं करेंगे आपको मजबूर कर देता सब कुछ करने के लिए तो पहली पिच्छर कास्टिंग तो फिन बूला यार यही विलन का रोल कॉन करेगा तो दूड़ो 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 कर त लोग रइटर बूढ़ो आए थे मेरे पास लोग किया था तो राजेश मेरे साथ पहली बार काम करता संदीले शिखर धें मेरा जो चो पहले आसिस्टेंट थ कंड़ कर रा त TikTok शैटी कहानी गर-गर की मुझे याद है कि जब मैं बाला जी में सिस्टन था तो आपकी मतलब जलवे थे कि जिस सीरियल पर आप हाथ रगा दो हिट होना ही होना है था अच्छी बात थी बड़ों का अशिरबात था निकल गए चीज़े उसमत उमर भी 21 साल की थी कि अच्छा चल रहा था अपने आप अच्छा हो गया मैं तो यह मानता हूँ पहले मेरे करीयर के अंदर सिखाने के लिए बिकास में राइटर था नहीं लेकिन आज संजे के वारे में बात करते हैं हम बाद रबात करेंगे तो आए मेरे पास ओफिस में नदीया के तीर पिछरे थी और नदीया के तीर बहुत नाम सुद्धा थी नदीया के तीर बहुत नाव अपने आधियस्केंड को बोलता था टाइटल ही इतना बखवास है डेटटेड है नदिया के तीर यह दिखा यह आया आदमी और हम क्या होता पहली बर जो मुलाकात होती न तो थोड़ा सा देखो आप भी थोड़ा अच्छे टैलेंटेड आदमी हो सामने वाला भी टैलेंटेड आदमी है पता नहीं क्यों ज्यादा कॉन्वर्सेशन नियुक्त वरी फॉर्मल मीटिंग मीटिंग यह जी इतने दिन का काम है यह विलन का कैरेक्टर है और यह है वो है अब राजा नाम का प्रडक्शन वाला था उसको बोले से पैसे की बात कर लो ठीक है बाई एक मैंट मैं जब ऑफि करेक्टर हो गाई है तो मैंने जाते वक्त एक लाइन पूछी थी मैंने का भाई मैं डिसरपॉइंट तो नहीं होगा क्योंकि मैंने अब तक तीन-चार फिल्में की है में में विलन किया है तो मैं आपको पूरी स्क्रिप्ट दोंगा आप स्क्रिप्ट पढ़के सेट पर आ तो हम मिले थी रहार सेट पर हम लोग गये कादिराबाद आउट्डोर करने के लिए और हम बहुत मज़े मारे उस आउट्डोर में बहुत मज़दार आउट्डोर था हमारा आट डिरेक्टर पता चला उसको उसको आते नहीं हो चुनाई-पुताई करने वाल आदमी था अब मेरे को ड्राइंग करनी बहुत अच्छी आती है अब मेरा दिमाग खराब हो रहा मिने वह लग काई से पांगलों को लिया आया हो और मेरा तो हाई-लाइट था कि मेरे को तो डिरेक्शन भी नहीं पता था तो मैं अलग और मैं बता भी नहीं सकता था किसी को कि मैं मेरे को आता ही नहीं करना और उसमें इतना मुबाइल वॉयल फोन का नेटवर्क नहीं होता था गाहों के अंदर पहले वो क्या वाले फोन थे मोटरोला वाले फोन थे दूजार पांच में तो इसा नेटवर्क भी लेने के लिए गाहों के कुवे पर जाना पड़ता काजिराबाद वाई साथ इधरी नेटवर्क आता है वससाला तो फिर मैंने रात को एक सीन लगाया तो मैं दो तीन दिन सीन के साथ गटना गरम था यह लोग क्या आफ्टर रेप दगल उसके लोग निकल रहे होते वहां से ठीक है ना इसका रेवलिशन का सीन था इसका और इसके साथ और एक एक अक्टर इसका भाई बना था उसका So revelation का scene था तो 3 दिन तक तो हम लोग बोले आज रात को करेंगे ये 3 दिन तक भाई मेर को क्या मालो है भूका सोरा है सेट के उपर ठीके ये खाने नहीं कहता था ये खाने नहीं कहता था दोपर के बाद से तो कि उसका उसका technical problem था कि बहुत हाई उसमें उसको डेलोग बोलना था, आपका पेट भाल रहे था, आप तो नहीं आएगी, आप वाला साइगी, और मेरे लिए वह बहुत इंपॉर्टेंट सीन था, कि पुरा गाउन भाल आए जाता था, आप सीन होने वाला है, ये भाइस आप दो बज़े आके कहते थे, मैं पहले एक्टिंग करना चाहरा था, ठीक है, और मैं मेरी अपनी मजबूरिया रही लाइफ के अंदर कि मैं एक्टिंग कंटिन्यू नहीं कर पाया, मेरे को अपना मौका मिला बाला जी के अंदर मैं, राइटर हो गया, एक बेसिक ज्यान होता है, पर मैंने उससे पहले त है, तो साला थीन दीन तक भुकस हो रहा है, और उसको राको काना है नहीं मिलता है, तो मेरे को थर्ड दे इसने बताया, यार तुम थर्ड दे थोड़ा बढ़ गया है, तीसरे दीन जब मैंने कैंसल गया, अब मेरा क्या मूड पे होता था विजए, अभी नहीं करने गए, तो मेरा वैसी शूटिंग, मेरा शूटिंग वैसी ही होता है, अभी अभी नहीं करते है, विरुको नहरा राम से कुछ बनाते हैं, तो लोग आधा पागल भी बोलते थे, बोले भुच्परी फिचर बनाया, क्या मना रहा है, मुगले आजम बना रहा है, जब अब दस्तिका गाउं के अंदर गाउं रिवील करना था, गाउं के बीच में, सननाटे में वो सीन करना था, वो चल रहा था, जी, इसले दिन जो थोड़ा बढग गया भाई, वो ले कोंसा मजाग लग रखाए, तो मेरा भी उस लेवल का इगो, कामने बोला का भुखरे देगे लिए, करो में अपने असिस्टो को सुनाओं, मेरे सेट पे ना मेर से बड़ा स्टार कोई नी होता, समझ गया रा, उस राक वुखरे देगे, तो पहुड़ा दो करें राखना जाया है, मैं दूसरे किसी को को बला लगा, वो अपने सब्गर नहीं पड़ता है, तो उस वक्त ने, बाबा उख कैमरा लगा और क्या था राउन टॉलिव उसक्त आज की टेक्निक से वैसा वाले टेक्निक तो था नहीं लुए और हम लोग शूट करें तो पूरा गाउं खाली कराए गया रात को दो बज़े शूटिंग शुरू कि हमने इसा बॉला पैकप कर दिया जाओ खाव तो रात को दो बज़े हम लोग शूटिंग करेंगे तो रात को एक बज़े हलके से हमने अपना मोमेंट शूरू के जब गाउं सन्नाटे में था ठीक है और हमने स्टार्ट की शूटिंग एक टेक हुआ और वह वन टेक ओके था क्या बात और वह सीन जो है आज भी आप जाक की उसका असली मकसद क्या था वो हुआ और मैं ना स्टिव इसको ऐसा ट्रॉली के साथ ना कैमरे के पास ऐसा बैठा हुआ हूँ और मैं इसकी परफॉर्मेंस में लाइव देख रहा हूँ इसे यह जैसे कैमरे के स्टैंड के बीच में तभी तो मैं पतला था तो बैड़ ग तो मैं भी बैड गया साउंड वाला एक ट्रॉली पे बैटा हुआ वह लेके तो बैठे हुए और चल रहा है भाई इसको परफॉर्म करते बहुत कट होते बोला कटए ओके मैंने ओके बोल दिया तो बोलता है मेरे को क्या बोलता है यह कैमरे मैंने को एक बार देखना लगती थी तो वीडियो मॉनिटर क्या बोलते थे पहले उसको जिसमें लगाया जाता था उसमें लगाया गया तो उसमें रेकॉर्डी नहीं हुआ वीडियो परे है साउंड परे है सब शूट हो गया है लेकिन बाद वीडियो रेकॉर्डर पर शूट नहीं हुआ था जो हम आपी बंबई जाओगे फिर बंबई जागे बापार से रिशूट करना पड़ेगा तो सेफटी के लिए एक शॉट और लिया गया है वो साला उच्छा क्या बात क्या बात क्या बात वो देखा लोगों ने तो हमने क्या किया पहले वाले का मैंने सिर्फ साउंड सुना क्योंकि उसका विजूल मेरे आख में था तो आमने ओके किया फिर दूसरा शॉट भी ओक्यों किया मैं बाइस को जाकर गले लगा लिया मैंने बॉला तू खातर ना एक्टर रहा है और दाट इस था टाइम वेन भी हमारी दोस्ती एक्ट्वल में शुरू हुई अच्छा नहीं और उस दिन मैंने खाना रखवा दिया था भाई अच्छा आज खाना रखो बहुत लोग ताना मारते हैं कि तुम तुमारी पिच्चर में तो संजया पांड़े ही रहता है कि अच्छा निचे करने की बात हुए करने की बात तो मेरे को ने इसके आगे ना कोई दिखता नहीं है इसको बहुत आगे जाना है लाइस के अंदर और वह हमेशा बिलीफ मेरा जो होता है ना बहुत सही थाबित होता है अर बार जब जब मैंने कास्ट किया इसको और मैंने इसको कभी सीधा रोल नहीं दिया तो पहली पिच्चर में सॉफिस्टिकेटिटिड विलन तूसरे पिच्चर के दियोकूफ विलन तीसरे पिच्चर के दियो कुरूर विलन अरे वाद क्या वाद चौथी पिच्चर के दियो शुरूड विलन पाच्वी पिच्चर के अंदर मजा किया विलन ठीक है गबरू क अंदर एकदम सीरियास पड़ा लेका समझदार गबरू जो भी हमारी पिचर आ रही है वह उसने अलग ही रोल है एकदम ही अलग ही रोल है एकदम ही काहिया किसम के आदमी करो ले लिए अब गबरू सोची जैसे मैंने अभी गबरू बना रहा था तो जब गबरू का वर्ल्ड है कि एक जंगल के उपर पिचर बना नहीं है एक टाइगर है और एक हीरो है तो हीरो बेर दिमांग बहुत दिन से क्लेर था कि मैं गोद दिनेश के साथ काम करना है पिचर के पर इसे कानिया तो हमक्रे सुना, मैंने ले जाएक एक हैसारी के साथ पिचर बना congreg pants, मैंने कि जब संजय ने जाके मेरे बाती कि कहो मैं पंडे के सिनेमा बनागे तो रहे साथ है तो बहुत नहीं तो सुनाते हैं बनाते नहीं है हमारे साथ हुए तो मैं जैसा भी दिनेश के अलावा मेरे को ना बहुत पता है तो मेरे लिए बहुत ख्लेर नहीं के साथ काम करूगा विक दिनेश स्टूडेंट ओ जाते है सेट ऊपर सेम ब्ट सकते हैं यह दोनों और और में इसाने म का अलग-अलग हो और इस फिल्मे की हैं तो कई बार similarity हो जाती ही. नहीं आप अलग कर पाते हैं. लेकिन मैं जहां तक मैंने एक दिन ऐसी बैटे-बैटे में सोच रहा था कि महेश पांडे की साथ जितने भी फिल्मे की हैं मैंने, जो भी हमारी साथ की फिल्म है उसमें सारे किरदार अलग अलग है कोई किरदार कहीं से मैच नहीं करता उसके पीछे एक बड़ी वज़े यह है कि मैच पांडे खुद राइटर डिरेक्टर और एक अच्छे एक्टर एक्टर यह कमाल है तो जब सामने वाला किरदार लिख रह है उसको शूट भी करना है और वो एक्टर भी है तो उसको performance का भी style पता है की मुझे कैसा चाहिए इसका क्या उतार चड़ा होगा तो जब वो नरेट करता है किसी एक्टर को किरदार तो करेक्टर एक्टर के सामने बहुत आसानी से उस किरदार का खाका बन जाता है कि एक एक्क्तर राइटर डिरेक्टर तीन हो एक इंसान है वो नरेट कर रहा है अज़र सुरो सजय तुमारा काम चल रहा है हम तुमारे तारीफ करने के लिए ओड़े तो तुमारा कशल रहा हूँ मैं तारीफ नहीं कर रहा हूं। मेरा और संजय का इकोशन कैसे बना, मैं ना आपको बताया कैसे बना, अगर मैं उसके बिलीब नहीं करता विजए देट कि तुम आजमगर से हो तो मैं तुमारे साथ काम करूँगा, बहुत लोग फोन करते हैं आजमगर से, मैं बुला है ऐसे तो मेरे घर में तो बहुत 15-20 लोग तो मेरे घर के ही पड़े हुए, तो इसका मतलब है कि मैं भाई ऐसा नहीं होता, ठीक है ना, कि मतलब सिर्फ आप मेरे इधर के हैं, तो मतलब मैं आपको काम दो जूँगा, यह नहीं हो सकता, मेरे लिए स्पेशली नहीं होता, हाँ मैं आपके मदद कर सकता हूँ, लेकिन मेरे लिए थोड़ा सा अजीब होता है, लोग मेरे लिए बुरा भी समझते होंगे, बहुत आटिटूड में रहता है, यह करता हूँ, करता है, पर मेरा वैसा कोई हिसाफ किता है नहीं भाई, तुम पार्ट करते हो, और यह बात मेरे इक्ताजी से सीखी है, उनके पास भी तो बहुत सारे लोग थे, पर वो काम उन आज पहुचा है, बड़ा बनाया है, तो उनका मेरा कोई खून करिश्चा थोड़ी था, ऐसा कोई बाउंडेशन थोड़ी था, कि उनकी पिताजी ने मेरे पिताजी से कर्जा लिया था, तो कर्जा चुकाने के लिए मेरे को सिखाया, नहीं, उन्होंने मेरे अंदर कुछ उस टैलेंट को उन्हों नर्चर किया, जब हम लोग बाला जी में थे, तो आज जितने भी बड़े नाम है तो अल्मोस्ट व सब बाला जी की दोड़ी पर माता टेक के जा चुके हैं, तो उदर से एक जो चीज सीखे नहीं, जो टैलेंट है, टैलेंट को मौका दो, तो संज नहीं है कि मेरा इसका एक फिक्स जगणा होता है, पहले दिन, दूसरे दिन, जहाँ पर मेरे को बोलना पड़ता है, तुम ना समझगे ना, अपनी ओकात में रहो, ठीक है, और ये मेरे को बोलना हूं, जुप-जप करो, और मेरा पहला लाइन ना, बहुत क्लियर होता है सब को पिचर फ्लॉप होईगी, तो मेरा पैसा डूबेगा ना, तेरा करियर में तो कोई प्रस नहीं बढ़ने वाला, तो मैं पिचर फ्लॉप भी बना रहा तो मेरे को मेरे कन्विक्शन से फ्लॉप-पिचर बनाने दो, तुम लोग आपना दिमा मतला है, बाल परम शारी हमने शराभी के सीन, मैं डरता हूँ आज भी करने से वैसे सीन, वैसा सीन था, कुनाल सिंग हमारे बहुत सीनेर एक्टर बोश्पुरी को उनके साथ, और मैं करने के बाद उस सीन के साथ मैं मैं सटिस्पाइड नहीं था, मैंने बुला यार महेश सीन अच्छा नहीं हुआ है, मै मैं डरिक्टर, मैं कह रहा हूँ ना, मिरे लिए ओके सीन, मैं मुझे ऐसा लग रहा कुछ मजा नहीं है, सेकेंड ए अली अजगर फिल्म में थे, अली भाई को मैं इसने बुलाया, और वीसियार लगाके, और कैसिक लगाके, वीएचेस पे फिल्म दिखाई, वो सीन दिखा देख रहा था, पबलिक सीटी मार रही है, ताली मार रही होस्ते ने, और मैं मेरी तरफ देख रहा है, क्या, क्या बोला देख था देख धाले, ताली बजा रहे लोग यापर, और ये ना, मैं आपको, मैं वीजया एक बात बता जहूँए, ऐटर की, देखें क्या होता है, अगर जैसे तुम भी डेक्टर हो तो एक कन्विक्शन आजाता ने किसी आक्टर के ऊपर भरोसा हो जाता है यह तो कभी भी साला बचाएगे अपनी इज़त इसके ऊपर तो आप कभी भी दाव कहले हो तो सपूत पिच्चर बना रहा था खेसारी लाल के साथ ठीक है तो पहला पहला ड्रामा उस जिन कहा था क्लाइमिक शूट हो रहा था डालोग वेटर गाया थे फोन बंद था उनका ठीक है और स्क्रिप्ट ही ने सेट के ऊपर ठीक है अब मैं डालोग लिक नहीं रहा था हम तो स्टोरी स्क्रीन क्लिक किया हुआ था तो कुछ नहीं सब टेंशन में संटोजी का फोन ने उट रहा है अमको वालने तर आज को पाटी की हो एंगे बाबा आराम से मार के जाय भोले नाथ पड़े होंगे कहीं हुए तो मैंने मुला कोई बाती संजे आजा तो मैं और संजे बैठे और क्लाइमेक्स का लिख रहा हमने शुरूर किया हमने आदे कहानी बताता था उसको तो बहुत सारे सीन तो इसने लिखे हैं सेट के उपर हर फिल्म के अदर मोस्टी कभी-कभी मतलब क्योंकि मेरे को भोजपुरी लिखने में उतना फ्लुएंट नहीं हुँ मैं पूरी जिंदगी पैदा हुआ बंबाई में पैदा हुआ बोल रखता ह सीन शूट हो रहा है शाम को चार में संतो जी आ गें स्क्रिप्ट लेगे अब लग संतो जी को देखके में संपो को देखके हास है अब बड़े क्यों से संतो जी वाला महराज यह आ हाख लग गई लगा एक तरीका होता है अरे पांडे जीवा तो यह हो गया फिर हम लोग बैठें सीज शूट हो रही है यह पहले दिन ना मैंने एक की चीज़ करता हूँ मैं डायलोग पोर्शन निकाल लेता हूँ तो यह सब गया ना मैंने बलास्ट लुटिन करवा दिया है थोड़ा सा बेसिक फाइट हो गई मैंने बड़ा बड़ा शूट कर लो जो भी है और मेरे को करो तो मैं सिक्वेंस वाइस ली करता गया तो दिन में हम आगए क्लामिक्स में अच्छा मैं संजय को आके बला संजय अभी तू ना तेरा पैर ना इदर से खेसारी चोड़ देता है कि सारी मनमोहन दोनों छोड़ देते अभी तू ने खुद बम लगाया था ना तू खुद ही फस गया तरे व खुद को माननी नियुक्त पी तरे अभी कैमरा दो है ठीक है तेरे को जो करना है कर तो लिखा ही नहीं था पूसे इदर से आएसे आना है और उधर एक आग्मी ल तो फिर वो आदमी कुछ बताता है फिर वो गिर जाता है फिर इसको समझ मिन आता है फिर ये कूता है तो वो अलमुस्ट एक देड़ मिनिट का सीन है क्लाइमेक्स में यार पाइचर्ज जूमगा का मिल्डव क्रिसेंडो लगा हुआ है और उसमें एंड में जाके न यह अच्छानक बोलता है भाई मैंने तुम लोगो दस मिनट दिया तो मेरे को तो दस मिनट दे दो तो वह पांच मिन दे देते हैं अब इसको जाना था ये शूट कर लिया सब हो गय पीछे केसारी का भी मू हूँ बना है गामनमोन का भी मू हमें मेरे ऑ हो तो के घाले बहु%, कैई यह ये पिचर रिलीज होती है थियाटर में,ोगे और मैं नावरंड सिरेमा में था और मैंने इसको नावरंड से ce received quality लोग इसको मारना शुरू किया बिलन्स को पबलीक उतनी शुरू हो गई चलो मज़ा खटम भब तो मार देगा ने लोग वो जैसे मोलता है रुका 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 पांच मिनट देदा हम के पब्लिक ना भाई जो उदर खड़ा तो ना वो खड़ा ही रहे गया अभी भी डायलोग वाले कुछ बचा है पिच्चर गे अंदर तो जो उपर क्या बोलते है बैलकोनी का जो पूरा वो रेलिंग नहीं होता है वो रेलिंग के पास सब लोग खड़े हो के पिच्चर देखने लगए ऐसे और नीचे भी खड़े हो गए नीचे भी लोग पर दे क पॉब्लिक का रियक्ट कर रही है बहुत मजा आए वस वरी हैपी तो इसके साथ ना कोई भी रिस्क ले सकता हो इस अग्टर दोस्ती मेरी इसकी अलग लेवल की है ठीक है ना मेरी इसकी दोस्ती में तो हमारी बीवियां भी बोलती है रहे लेकिं कि आपने दो यहां से यहां तक जाएगा तू क्या करेगा तू क्या बोलेगा तू डिसाइड कर तू वे कितना बड़ा चैनेंज होता कि आपको इतने मिनाट ओडियन्स को होल्ड करना है तो दिखाओ बिटा कितनी बड़े एक्टर हो तुम चलो आजाओ क्यामरा लगा डेक्टर बैड़ गया मॉनिटर करो संजय पांडया हो चलो जैसे मेरे जैसे बायस्ट हुना ना देखिए मैं एक पिचर में बायस्ट हुआ तो संजय को लेके ठीक है ना जो बायस मतलब मैंने एक सीन लिखा मुझे लगता हूँ पिचर इसलिए चली नहीं जब इसलोग मानते नहीं है मेरी बात नहीं मानते है पिचर ती रानी चली से सुराल तौर से उसमें इसका कैरेग्टर जो था रहा हो वह शुरूर आजवी कह था था हूँ बहुद फार्फार्मस लेखना एर तो जितने भी अपने इंडस्री की हीरोस है जिन्होंने भी पिच्छर देखी नहीं सब बोटा भई या पिच्छर में सजय बिया किरदार बहुत खतर्वाग है इदाव यह अधर तो थे तीन सो फिल्में की है मैंने उन साड़े तो लगता है सन्जेब भाई की आवाज कुछ है रूख गई है हलो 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 हो इसको कट के आना पड़ेगा मेरे घर से हां हं आट Radio अटीवर की बड़ी प्रॉब्ल ह 슉 हां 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 आप ऐङरो हग अब गट कर दो मेरे लिए तो उसमें ना बहुत लोगों ने पिच्छा देखिए बहुत अंडर परफॉंस मतलब क्या बता है वो नोट उसने बहुत नीचे का लिया हुआ था जिए तो मैंने क्या किया मैंने अ उसमें इक सीन लिखा मैं खुद बहुत इंप्रेस हो था उस परफॉंस से आगे जिएठा ज्यादा इंप्रेस हो गया था सट्वे के लगा कि मैंने लो लिखा आवाज आ रही है आवाज आ रही है तो फिर मैंने वह एक सीन लिखा इतना इंपरेश होता चला कि मैं इसके परफॉरमेंस से ना कि मैंने एक सीन लिखा वो सीन ना भारी पढ़ ये विचल के ओपर विकोज उस सीन में इस आदमी को मैंने इतना जस्टिफाई कर दिया विलन को कभी इतना को जस्टिफाई नहीं करता है मैंने विलन को बहुत आगा हमारे साथ राजकमार आठ पंडे जी भी जुड़े है सवागत है सर आपका अरे संजय को बोलो तहीं कि आवाज आ जाएगी ठीक है तो वो मेरे काल से बहुत जादा वो हो गया क्या बोलते है वो बहुत जादा मौबत में आदमी लिख देता ना सीन कि इतना अचा सड़ली मैं हीरो एरोन को थोड़ा पीछे छोड़ दिया था और बल्ली ठागर को थोड़ा आगे ले लिया था मैंने तो तो वह जादा थिंग जिसकी पर से शायद वो रानी इतनी बड़ी हिटनी हो भाई विच्चर या मैं तो बोलता हूँ चली भी नहीं थी विच्चर को बहुत जादा फैमिली और बहुत जादा वो मैंने म्यूजिक चले के हर चीज में थोड़ा एक्स्प्रिमेंट मैंने कम बैगराउंड मूजिक डाला ताकि थोड़ा से साउंड पे खेले तो एक्स्प्रिमेंट्स थे वो कंप्लीट वो लग स्टोरी बनाने गए तो तो वो कंप्लीट ही एक्स्प्रिमेंटल सिर्मा हो गया मेरे लिए लेकिन लेकिन वो एवर वाश्ट इट मतब जिसने भी देखा उसने हमेशा यही तारीफ की कि रानी इस अगूट फिल्म रानी चले से सुना इसे गूट फैमिली फिल्म संजय के लिए यही बात है संजय मेरे लिए बहुत मैटर करता है लाइफ के अदबर ठीके ना और इसकी बेटी का नाम तक मैंने चूज किया था तो आप यह कर सकते हो डटकी किस लेवल का रिष्टा है और एक बहुत फ़णी बात बोलता हूँ फिर मैं एक्जिट लेता जब दोस्ती हुए तो संजय शादी चुदा थे थे तो मेरा एक्षाय फिर मेरा पेली पिच़र के बाद हमारा पहली पिचर का तो गूरूब बन गया था मेरा मैं संजय संधीप शिकर मेरे बड़े भाईया मुकेश भाईया ठीक है और शेटी तो हम लोग छेशाथ लोग का एक गुरूप था एवरी नाइट अल्बोस एक टाइम तो ऐसा आगे कि एवरी नाइट ना हम लोग कई ना कई खाने पिने बैड याते थे तो मेरे को आज भी आए एक दिन सच बारिश का टाइम था और संजय मीरा रोट पहुंचा तभी संजय मीरा रोट पे रहता था ठीक है तभी तो मतलब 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 में दिवाने पर भी आऊंगा राजकुमार जी आ है तो वह मेंशन करना भी बहुत ज़रूरी है ठीक है दिवाना तर्निंग पॉंट इन संजय पांडे करियर लेकिन उसका क्रेडिट थोड़ा मेरे को भी जाता है ठीक है वह आज के सामने बताना चाहूं पांडे जी के सिनेमा का क्रेडिट नहीं लोंगा में वह इसा है लेकिन मेरा पूस और भी उसमें बहुत बड़ा योगदान है जो भुछपूरी इंडस्ट्री को वरना इसना बड़ा एक्टर नहीं मिलता हुछ तो संजे मीरारोड पहुचा और संजे को बस घर भी हूसी नहीं के नीचे था और मैंने फोल जिया मैंने बला भाई किदर है बुला यार बस अभी घर के निचे हो बूला बस वापस आजान दे लिए और वो टाइक जब ट्रेंसे ट्रेंसे ट्रावल करना होता था संजे को पैसे और इस सब चीजे बहुत वह खुदार आपनी था वह अब लोग के बीच में पैसा ऐसा कभी रहा नहीं लाइफ के अंदर अब गया घर में घर पर गया बड़ी खुश कि बाभी खुश कि असफट आ गया बहुत पांच बड़ पानी पिला फिर वापत जा रहा है बेरको तो बाभी ने बहुत वह रागनी आज तक नहीं बूली है वो बात कि संजे आप नीचे पहुचे फोन आया आप उपर आया पानी पी फिर नहीं कर लिये है अने एक घंटा लगता ताने में एक घंटा उसल को बाभी पी को ही बोलती थी कौन से सौतन आ गई जिद्दगी के अंदर मेरे लिए तो वही होता सौतन कट्टू भाई ब आप संजाप अंडे एक दिद मेरे को मजे लेने के लिए फोन किया बेरे को क्या बाता है कि छे साथ महिने बाद ऐसे अचाने दिन पता नहीं से कभी एक तो फोन किया और साले अभी बुलाओं का तो आएगा बोला नहीं किया प्रौन अबोला हम थो आ जाते थे तो उम अपनी बीवी से प्यार नहीं करते थे थे हम तो प्यार करते रहे राथ शोड़ के यह इस तरहा की बॉह तो ballisticी लाइफ के अंदर फेर हमारी वाइब से चीजे बहुत अच्य तरह शी समय है कि मतला उसकी दोस्ती है क्या और ये पैसा कम रहे है ओ को मुझे शादी भी करनी थी तो मैं अपने घर पे बोल नहीं पा रहा था कि ब्लब को शादी करनी है कि इसे कुछ आके बुला जरा आओ घर पे और प्यार से तिरा के मम्मी को बोल दो कि मैं शादी करने के लिए ठीक है ना अभी उसके रियलाइज हुआ लाइप में I was 31 तो मैं बुले यार बहुत गया है अब चलना चाहिए तो घर पे आता है खाना ना काता है सब कुछ आता है करते कहते है अपी को को करने का या लड़त रागे अंदर आया अंडर आया चाची बात हो गोगी लो और मेरी पहले पास उसके बस तो ही वही पसंद आए हम मिले तुमारे तुमारे गवाउप पुशने वाला पहला अब मैं वो चीज बताता हूँ जो चीज बिसिकली संजया पांडे को बोच्पुरी सिनेवा में स्थापित जिस पिच्चर ने किया मतलब as a ranter दिवाना पिंदे तो वो वो one of the best creation है राजकुमार पांडे का मतलब उसमें कोई डाउट नहीं है मैं बोलता फैमिली और रोमेंस में तो पांडे जी का बोच्पुरी में कोई हाथ ने पकड़ सकता वो अपने एक लेवल पे हैं मतलब और उस वक्त तो चाम पे थे और उस वक्त का सिनमा का एक ब्यूटी भी था विजय कि मैं अपनी एक अलग तरी की आड़ मख्यां वे बनती थी फिर मुन्ना भाई की पिचरे होती थी आक्शन पूरा ड्रामा उस तरह की मुन्ना भाई की फिल्म नहीं होती थी तो दो फांट शे साथ आज जमने पिचरे कर रहे थे ना उसमें ना एक चिछा थे जी बोच्पुरी सिनमा की कि उसमें ना वेराइट सब्सक्राइब करते हैं तो किसी का फोन आता तो साउंड चला जाता है हाँ सालेंट कर दो जी जी सर तो दो हजार जब भी यह बात हुई 2008-09 बात होगी नहीं पहले बात है मेरे कल से तो संजे एक दिन आया इस अधिन में वो फोन आया अच्छा ठीक है और संजे उसक्तना कहानी करकर कि और सब सेरियल्स में संजे तु उसक्त करम अपना-पना खतब गुआ था ना तेरा रोल करम अ अपना चल आता और बहुत इंपोर्टन डॉल करा था संजे करम अपना बाला जी का शूटा तो इसने में वो कॉल किया राजकुमार पांडे जी का खोल आया था और वहीं मैं चांदी वाली में था राज जी ने बुलाया था मुझे वहाँ और राजी शूट कर रहे थे भा प्यार है और इस रोल की भीचे बहुत लोग है लेकिन मैं चाहता हूँ तुम करो इस रोल को सब्सक्राइब रहा है? मार खाता रहेगा नए चुड़ वही लोगों से स्क्रीन के उपर मेरा वह इसा मैंने बोला यार पांडे जी दिनेज के सामने है और दिनेज सुपर सार है तो एक बार सुपर स्टार का मुखका खाएगा ना तो पबलिक भी याद रखेगा किसने मारा था किसको मारा था यहीं बहुत अच्छी बहुत बड़ी बात है कि पांडे जी तू कोई बड़ा नाम है नहीं संजय और तेरे को एज़ा विलन उसमें वो वो आचुके थे क्या नाम से अपना आज के बाद जी हम लोगों को देख भी रहे हैं राजक्मार जी तर Cute स्परस्टार के सामें खड़ा कर रहे वह स्सें मुक्का खाएगा तू देख दिनेश जब तेरे को मारे का ना तिरे को हुआ निह दी रहे हैं जब दिनेश को तू मारे का ना पत्妞 बनती है पांकि पाकी तिनना थी रोन कौन थी और पाकी थी ना यह इंदैन और पाकी है वह पिक्चर के लिए उसमे चाहिए लगता है अच्छा है राचकुमार पन्डे घैंव तो हम stop को अच्छी लगती ति राक्षमार जी कि बहुत फैमिली फिल्म और उस्तरगा सिर्मा हमेशा बनाते हैं कर लो कर लो कर लो यार मैंने फोक्स किया उसके बात की कहानी पूर दुनिया जानती है पिच्चर बनी और पिच्चर सिल्वर जुबली गोलने जुबली बहुत बड़ मेरी भविश्मानी सही साबित हुई थी उसके बाद संजय ने कभी पलट के नहीं देखा बोजपुरी सिनमा के अंदर उस पिक्चर के बाद से क्यूंकि उसवक्त कॉंपेटिशन के लिए देखो लिख रहे चिंटू की पहली फिल्म हाँ चिंटू ने मेरे बेटे कर रोल क तो सारे लोग तो वह मतलब उस सिनमा ने संजय को श्थापित कर दिया बोश्पुरी सिनमा के अंदर िया एक परसेंट लोगों को लगता है बोश्पुरी में की इवाना मेरी पहली फिल्म है लेकिन वही होता है न जहां से आपको सक्सेस मिलती है वही आपकी पहली फिल्म हो जाती है मैं बोजपुरी फिल्म Mे बनाने नहीं आया हूं न मैं बोजपुरी फिल्म कर नहीं कर दो कर टृव Simpson EL आधा हूं पॉझपुरी प्यार प्शन वे लीन हैं और आधम से और काम कर रहा हूं मेरे वो शेर ही नहीं समझ में आ रहे तब तक तो लोग बोलने पागल हो चुगा है आइसा शेर डालूँगा तो पता चला वो बोलेंगे यार कुक्कूर काई को बना दिया वो करना नहीं मुझे मालूम है जिस दिन वो आएगा सिनमा अपने अद्बूत सिनमा होगा तो मैं अपने पैशन मैं अपनी मातरबाशा के प्यार के लिए बोश्पुरी सिनमा के साथ जुड़ा हूँ और मेरे अपने कुछ आट छे साथ लोग है राजक्मार जी हो गए दिनेश हो गए और भी लोग है दुर्गा दादा हो गए यह लोग जो है यह मेरे अपने लोग है जिनके साथ मेरा मन भी करता है बातशीत करने के तो हम मात कर लेते हैं उसके अलावा यार आज की ब्रीट तो सच्पू समझ में आता है तो आट तो कोई भी आता तो सूपरस्टार होता है मैंने कल पर सो एक पेपर में नाम पढ़ा कोई सूपरस्टार ता नाम तो नहीं बुलूँ को उसको बुरा लग जाएगा पर मैंने उसका नाम ही नहीं सुना भाई उसके आगे जोड़ दिया सबस्टार यह पहली वाहिद ऐसी इंडस्ट्री है विजह जहां पर 90 परसेंट पिचरे फ्लॉप है और बाकि सब सूपरस्टार है सथ्ट्य बच्छा यह कि इस बोश्पुरी इंडस्ट्री के अंदर मैं अभी भी बोलता हूं अभी भी बोलता हूं दो-तीर ही डिरेक्टर है आज की मतलब मैं करें जो लोग जो हमसे जूनियर हैं अगर बात करें दो-तीर लोग ही हैं जो मेरे नजरिये से जो में जो का सिनेमा देखना बड़ा अच्छा लगता है विशाल होगे मंजूल होगे उगे उन लोग का सिनेमा थोड़ा सा न आब जिस जोन में जैसे मंजूल ने पूरा कंप्लीटी राच्मार पांडे जी का वो बेटान बोलते न वहाथ में ले रखा है फैमली फिल्म रोमेंटिक फिल्म बनाना वो उसी जो नहीं है खीक है न विशाल जो है वो थोड़ा सा क्रांतिकारी सिनेमा बनाने की चक्र में हमेशा रहता है विशाल का पैटन और उस इन हम मंजूल के भी सिनेमा हम लोग उस इन साथ में बैठके दो दिन पहले अभी देख रहे थे अगर बोश्कुरी में नहीं आता तो कभी संजया पांदे से मुलाकत नहीं हो पाती है न दोस्ती होती कभी लाइफ के अंदर बहुत टाफ टाइम भी देखें है तो उसमें संजया पांदे इस दूइं मैं में विलन भी डेखें है और उम्मिद करते हैं अब सद्वारत अब बात करते हैं ना तो कोई भी हमको पागल समझेगा विजै कि युन वाट कर रहे हैं लोग अच्छा? इसकी डिबी पे इतना लंबा कानुरे से कर सकते हैं लोग? मतलब बता रहा हूँ कि हमारा कानुरे लेबल पर होता है और बहुत ही फूट्पन है हम किसी को नीचे नहीं दिखाते हैं, अपनी कॉनर सेशन में ना मैं कभी किसी को नीचे करता हूँ और बैक बैक बाइटिंग और ये सब करना है, क्या बोलते हैं, बिचिंग करना, ये करना, वो करना, हम लोग दोरों को बहुत पसंदे, हम लोग खुल के करते हैं, ठीक है न, पर यह है कि जो अच्छा काम कर रहे हैं या जो अच्छा काम करना चाहते हैं हम उसकी तारीफ भी करते हैं ठीक है संजे की वज़े से बहुत तारी चीज़े पता रहती है मुझे बुझपूर इंडिस्ट्री में ओ कहा रहे है तो अभी गवरू का जैसे काम खतम हो जाएगा ओफुली थोड़ी जन्वरी के आसपास खतम हो जाएगा फाइनली पिच्छर मतब रेडी हो जाएगा कि मैं इसने डेट भी अनौंस नहीं कर रहा हूँ पिच्छर का क्यूंकि फिर वो डेट एक गार उपर नीचे होती है तो फिर वो हो जाता है कि मैं अब मैं जो को ऐसा पिच्छर में उसका नाम ही गबरू है लोगों को इसका नाम गबरू है लेकिन वो दिनेश का नाम गबरू है तो संजे की वज़े से बोच्पुरी की बहुत सारी बाते पता होती है कहां पर क्या घट रहा है कौन सूपरस्टार है आज के टाइम पे और कौन नहीं है ठीक ह और मैं यह बहुत प्राउट फिल होता है जो बंदा एक टाइम पे जिसकी जेब में मैंने देखा है मतलब दो हजार तीन हजार उपए तक नहीं होते थे जिसकी जेव में और कभी मांगा नहीं पैसे कुछ नहीं हमारे बीच में हो कभी रहा नहीं और मतलब वैसे वाला इस देखो दोस्तों की बीच में क्या पैसों को लोकर इसको लेकर हाइलाइट है जब अपना घर खरीदने जा रहा था तब मैं बहुत मुरी हालत से गुजर रहा था और तब मुझे as a friend बहुत गिल्ट हुआ था जब अपना पहला घर खरीद रहा था और मैंसके घर में contribute ने कर पाए तो मैंने हमेशा उसको बोला मैं जिन्दगी भर के लिए मेरे को यह रहेगा कि उसक चैद में उसक जब घर खरीदा तब मेरे को financially बहुत loss हुआ था एक picture में जो मैंने बनाइटी गवगर सिंग जो उसमें टूट गए थे पैसे बहुत ज्यादा टूट गए थे तो जब इसने अपना घर खरीदा था मैं आता है बूझ जैसे भी आता बैजमिक जद बीच के आता है जोली करने आता है जब सिनेवा बनाने आता है वो उसकी चिट्ठी पे निखा होता है संज्या पांड़े यही तो यहीं तो पाते करते थे हम लोग बैठके जब शराप का दोर चलता था और हम बैठे थे और एक दिन आएगा itstaut है यह बहु घुव जाएगा और राए और वो रहा है आज के टाइम पर कर्काण बमार्द आ जा जाता था ले कि बतार प्रॉ attractingалась Sun準र इसा 58 करें कि अर जैसे बो리 होताई कि इसका बस चले लिए दा रहे इसका बस चले構 allons तो ये ना इसका बस अगर चले ना तो ये ना बगवान से बोलके ना 24 गंटे का 26 गंटा करवा दे बाबा थोरा दो गंटा इस दो एक पिच्छर करके आ जाओंगा मतलब ऐसा होगा I am so proud of you Sanjay I am very proud of you and I wish you all the best and हम तो मिलते ही रहते हैं मिलेंगे जंदी अब शूटिंग भी शुरू हो लिए वापस से या ऐसी तरक्की करते रहो जिन्दगी के अंदर और हम जैसे दोस्तों को तुमारी तारीफ करने का और मौका मिलता रहे जिन्दगी के अदर लब या और विजया तुमसे भी यार बने सालों बात विजया अच्छी बाते हुई इतनी मतलब पुरानी यादे ताजा हुगई और एक दोस्त हो तो ऐसा बेकूल को है बिलकुल दोस्तों मैं आप लोगा कमेंट्स नहीं पड़ पा रहा हूं क्योंकि बहुत अच्छी बाते हो रही है और मैं जब हमारा प्रोग्राम क्तम होगा तो हम संजे जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि और हम दोनों लोग कोशिश करेंगे कि आप लोग का जवाब दे पाएं संजे भाई हम नेक्स प्रेस्ट पर आते हैं कि आपने सारे 300 फिल्मों में आजे खलनाय काम किया और आपने एक हिस्ट्री बनाई तो जब आप करेक्टर और आप मैंने यह भी सुना और देखा भी है कि आप हर करेक्टर पर बहुत वर्क करते हैं कि आपने एक फिल्म में विलेन का ये रोल किया तो दूसरी में ये रोल किया तो वह जरनी कुछ बताई है कहानी तो नहीं जब मेरा किरदार मुझे या कहानी सुनाते हैं तो उसमर्ट एक दिमाग में बसता जाता है कि अच्छा ये किरदार ऐसा होगा, ये किरदार वैसा होगा एक rough idea आपके दिमाग में आता है हलाकि मैं सच करूँ तो हर किरदार के साथ नयाय नहीं कर पाता हूँ जहां quantity ज़्यादा हो, वहाँ quality थोड़ा सा मार खाती है और बहुत कुछ डिपेंड करता है डिरेक्टर के उपर बिल्किटर कौन है और वो मुझसे क्या उम्मीद रखता है या क्या चाहता है जैसे होता है कुछ डिरेक्टर है जिनके साथ में बहुत सवाल नहीं करता वहाँ मैं सुनता हूँ जैसे राज जी है राज जी के साथ इनका विलेन हमेशा हैंडसम होगा इन्होंने मुझे कभी भी गंदा विलेन नहीं बनाया है इन्होंने मंजूल है, मंजूल मुझे कभी हैंसम बनाए गई नहीं, मंजूल ठाकूर को लेके मेरे घर में बहुत मेरी वाइब चिलाती है, कि आपको इतना अच्छे इंसान को इसा गंदा क्यों बनाते हैं मंजूल ठाकूर, लेकिन राजकुमार जी हमेशा कहते हैं कि मेरा सूरत होगा. मेरा विलन हैंसम होना चाहिए, वो आए पर दे ना खुबसूरत लगे, उनकी फिल्मे मैं, मतलब मेरी आप अगर बिगनिंग की फिल्मे देखें, मैंने राज जी के साथ बीच में गैप हुआ, बिगनिंग की फिल्में कांटिनी की मैंने, मतलब मैं लाइन्स गिरा सकता दुश्मनी, आपके ट्रक ड्राइवर, सहिया के साथ मणाया में, यह वो फिल्म है जो मैंने बैक टू बैक की है, और इसमें एक में भी मेरा चेहरा खराब नहीं है, सम्में एक हैंसम मेरे नजर आता सामने से, तो कहानी के किरदार और बहुत सारी चीजें, मैं डिरेक्टर करता है, कि डिरेक्टर आपको कैसे नरेक कर रहा है, वो क्या चाहता है, मेरे लिए एक डिरेक्टर की चाहत बहुत माँने रखती है कि वो किरदार को किस रूप में देख रहा है, या मुझसे क्या पेक्शा करता है हूई? आप भी करेक्टर पर बहुत मेहनत करते हैं यह भी बहुत बड़ी बात होती ना कि जैसे हम लोग डारेक्ट करते है जब डारेक्टर आपसे उम्मीद करता है डारेक्टर आपको बताता है ना एक लाइन तुम्हें ही देता है कि मेरा किरदार ऐसा है तो थेटर का experience है अपना सब्सक्राइब करने में audience accept करेगी नहीं करेगी कोई guarantee दे सकता है इस बात की हम एक प्रयोग करते हैं कई बार प्रयोग फेल हो जाता है कई बार सक्सेज हो जाता है यह बिल्कुल बिल्कुल एक सर्प्राइज और है हमारे गेस्ट बहुत देर से वेड़ भी कर रहे हैं तो सब्सक्राइब राजेश बावु करते हैं अरे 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 ह आट कि नहीं कि निए तो रहा है जिक्टु रहा है अले उज्याएगा आप ये ने आप तो दिख रहे हैं मुझी लोग दिख रहे हैं अंगर ज्त्कुल चले सब्सक्राइब करें. राजरेस रोंग तीन हो दीख रहें तुमको? राजर्स हम लोग तीन हो दिख früh थार नहीं नहीं तीन हो भी दिख रहें आप नहीं नहीं मुझे रायश नहीं दिखाई दे रहे हैं नहीं ऐसा तो नहीं है कोगि टेलकास पी सई और मैं टेलकास भी देख रहा हूं अरे मगर मुझे क्यों नहीं दिख रहा भाई आप देखें आप तो तीन हो आमको भी दिख रहे हैं आपको तीन फ्रेम दिख रहे हैं क्या नहीं मुझे नहीं दिख रहे हैं अभी आप नहीं यहां पर तो दिख रहा है सब नारुको राज़स में लेता हूं फिर से राज़स बड़ी यार लंबी बात वही बड़ी यादे ताजा हो गई पुराने और महज भाई ने किस तरीके से अच्छी सी बाते बताई और आप लोगे दोस्ति के बारे में बताई मैं एक बार संजय भाई को लेता हूं अभी दिख रहे हैं आप दिखे बाई अभी दिखे है क्या बात है क्या वाट वेरे गुर वेरे गुर बड़ी लंबी अभी तो महज जी थे तब पुरा एक इमोशनल जर्नी हो गया पूरा दोहजार तीन से लिए बहुत अच्छी जर्नी है बड़ी इंट्रेस्टिक जर्नी बिल्कुल और मैं अपने हिसाब से अगर उस जर्नी को बताऊ मैं तो मतलब मेरे लिए भी बहुत नया समय था वो राजेस तुम्हारा वीडियो पाउज हो मतलब पहली बार हम मिले भी होंगे ऑफिस में संजय भाई से घर दुआ के समय एक्छली क्या होता है ना मतलब काफी चीजे महस जी बता चुके हैं उसकी जो बाते हैं हमारे जो यादगार टाइम है हमारा इवें में क्या से चार साल तो हम लोग ऐसे थे कि एगम हर घंटा ह मैं कुछ और करते हैं लगा पर संजय भाई भोजपूरी फिर्णों में एक डम बहुत बिजी हो गया तो टाइम हो गया लेकिन वहीं क्या होता है ना विजय हम लोग थेटर से आते हैं जब घर दुआर के कास्टिंग पर काम चल जा जा था तो बहुत साई लोग आते थे औ बढ़ा ही मतलब यह कोई मत्या बोलू में इसको कोई स्पिरेटी कॉम्प्लेक्स नहीं है लेकिन थेटर से जो करके आता है ना उसको बीना थेटर किया वह एक्टर दिखता है ना उसको कमी दिखता है तो बहुत साही लोग आते थे और भोजपूरी फिल्म कर रहे हैं तो उसमें कैसे अक्टर आएंगे और एक अलग पर्सेप्शन बना होता है मतलब जो अच्छा बुरा है जो भी है संजा भाई आये मिलने के लिए तब तक संजा भाई का बिल्राऊ नहीं पता था और इवें संजा भाई से मुलाकाते बाते भी बहुत कम हो पाती थी कुई कि हम लोग बिजी रहते रिखता है ना शुडूल बनाने में कि भाई शूटिंग और हमने एकड़म एंबिशियस कि हम बारा दिन के अंदर पूरी फिल्म कर देंगा हमने मिनेट मिनेट का शिडूल बनाय हुआ था महने कॉस्ट्यूम चेंज का भी शिडूल बनाय था शेटी में मिलके हां कि मतलब आधा घंटा लगेगा कॉस्ट्यूम चेंज में इतना लगेगा कि बार दिन अंदर पू तो पार होई इक है तो पर आपि आप से असल में भी आके स्टीट किया था ना अँमने सीम किया था साथ में मेरा इस हाद वो पहला सिंदा फिल्म का, वो कांस गिराने वाला तो क्या था मैं और संधीब, संधीब जो डालोग राइटर था इतना दुबला पतला दॉक्टर लेका तो तो क्या मैं और संधीब भी थे एक अच्छा एक्टर था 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 तो मैं भी अधिन करता था लेकिन हम लोग ठीक है कुछ हवा के थापेडों और वक्त के थपेडों से हमने एक्टिंग को पीछे दख दिया था और राइटिंग और डिरेक्शन कर रहे थे तो जो महज जी जी सीन के बादे में बता रहे हैं पहला सीन जब वो हुआ राउंट रॉली किसी भी एक्टर के लिए वहीं पर समझ में आ गया कि भाई यह जो एक्टर हैं कितना डेफ्ट थे के अंदर मतलब कैमरे के साथ कैमरे के साथ मूव करना ना आपने इतना अच्छा किया बहुत बढ़ी हैं बहुत साही लोगों से हमने सुना था जब हम आते हैं कि कैमरे की पकड़ है सबसे अच्छी अगर किसी अक्टर को तो वह बच्चल साहब कि उनको पता होता है कैमरा कहां रखना है और मैं किस एंगल पर अपना चेहरा गुमाऊंगा तो मैं कैसा लगूँगा जो हमारे थीयटर में इस्टेंश लेविस की थर्ड आई की बात करते हैं और मैंने जो काम करते हुए थर्ड आई देखा संजय पांड़ी जी के पास कि वह कैमरा मूफ कर रहा है और जो मूमेंट जा रहा है और जिस तरीके से डालोग जा रहा है वो पूरा मूमेंट को मैश कर रहा है और राउंड ट्रॉल है तीन मिनट का उसमें एक भी मिनट ऐसा अगरा कहीं और चला गया और एक्टर कहीं और चला गया और वो घ्लमजीनेस हो गया हो बीज में एक बड़ दिख भीजा की पीट आती है हाँ वहाँ मैंने हागि आगि पॉस लेके पॉस लेके पॉस लेके तो यह कमाल का वो था और वहां से फिर हमारा इंट्रक्शन तो वैसे ही अपने आप मुझे याद गबर गड़ ओव सीन देखने के बाद राजेश तुमारा फॉण आय था मेरे बास कि अधिए गबर का एडिटिंग में तुमें सीन देखा का और जबिग कर दिखा तक निए भाइग ने बहुत हाई लेवल की पफॉर्मिस कर दी हमार और संजय भाई से एक सवाद करना चाहूगा और मैं चाहूँगा और यह जवाद संजय जििने लोग देख रहे हैं सबको दे। और पतँ हैं वह जवाब कितनों को पता है क्योंकि संजय का मन की यह इच्छा मुझे बहुत अच्छी तरीके से पता है तो तो Sanjay भाई मुझे एक बास आए, फिल्म के टाइटिल में जब आपका नाम आप पड़ते हो, तो अब तो वैसा आता होगा, जैसा आपका सपना था नहीं कैसा फिर से क्लियर करो, क्लियर करो, अच्छा वाँ तो कई बार मुझे टोकना पड़ता है, कि मेरा नाम एंड संजय पांडे ही आना चाहिए, कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ से दे देते हैं मतलब वो फॉस्ट राइट से जब से हम मिले तब से संजय भाई की दिली चाहिए, वो मेरा सपना था अच्छार में जो एक उठ्था थी, कि प्राण साहब की तरह नाम आना चाहिए, एड प्राण ताकि जो फिल्म में विलें जो हो ना, विलें केवल मार्कत मटाने के लिए और जगह भरने के लिए विलें नहों, विलें हो जिसका एक स्ट्रॉंग करेक्टर हो कुल कि अगे विल्म की कहानी को आगे बढाए ना कि केवल हीरोईन को किड्नेप करने के लिए पादर तंच राने के लिए वो, डिग्रिटी वाला राक्षास क्या ग्रेविटी वाला ? दो क्यार हो पादर है, नहीं में बढाए थी का लिए बालोक कि वाल पर करें टैटी तो आए असमें, आर्म आर किम्रेध किनिले, क्वR, सिर्णी में मेरा खे मांफ जचा की जालिए छिए से मित मौह और में संधीप अए संधीप अड़ेतें, आ एक्ट गरề them ।ो मैं और स संज्य भाई मेंड विलेन थे और संज्य भाई के लपू-चपू थे हम लोग। धरोगा संपाई को पीछे रहते हैं. लेकिन जो सीन लिखे हुए थे, नो एक बार संज्य भाई ने पकड़ा जा आएं कि सानुत, तुम लोग ने सीन लिखा है तो तुम लोग से था. हर सीन में मेरी बेज़ती करवाते हो तुम लोग और मैं मेरी बेज़ती लिखते हो तुम लोग हर सीन में और बाजी तुम लोग मार जाते हो यह कैसा विले नहीं मैं महर से लड़ूंगा इस बारे बक्राइब या कि अधिए उल्ला अधिया और यह को लोग बनाते हैं यह बोला है इस विवाला मुझे अइसे उल्लू पनाते थे। ऑफ बहुत भी किँ ग्रावटी मारा खाय भावर चला जा रहा रहा ह। संन्जवाइ यह भोला लाक्षास है। मनें खाय राक्षास भोला कैसे हो सकता है। ऐस भोला लाक्षास है। यह करेक्टर था ना लेकिन अभी आपको जब महेश जी ने भी बताया तो सेकेंड फिल्म का वो करेक्टर ही था वो कि एक बेवकूफ सा विलेन है जो लोगों के चक्कर में पड़े जाता है और बाद में पिटता है तो ऐसा विलेन था अरे बाहर रहा हुआ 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 उसके बाद बहुत खुशी होती है जब भी हम भर पर कोई भोश्पूरी फिल्म लगाते हैं और उसमें संजय भाई तो दिखने ही बिखने ही बिल्कुल बीच में हम लोगा तो ऐसा मजाग भी हो गया तक अभी कभी हम बात करते थे कि आज मिलते हैं तो हम तो मिल लेगे ल आज 45 दिन बाद आया था करना और मतलब ऐसे आता था एक बार तो मुझे आदे कि मैं घर पहुचा हूँ दिन में और मेरी बेटी बहुत खुशी पापा है पापा है और देख रही पापा फिर से पैकिंग कर रहे है और मेरा उसी रात का टिकट था और मेरा बिटा जाना प संजय भाई एक सवार हो रहे मेरा आ पुच पुच फुच बहुत है अब उत्वी का एक सपना पुरा होता है उत फिर वो बुरा को देखना शुरु करता है पिर औल्ट आ कि पिरहां वालगले तो आपका सपना पूरा हो गया है अगला सपना क्या है वो में चाहता हूँ सपना क्या आपके लिए ओभी पूरा हो गया होगा देखेंगा यार मुझे मुझे ऐसा लगता है कि मैं अब विलेन कर लिया मैंने और अब मुझे ऐसा लगता कि जिस तरीके के सेंट्रल करेक्टर इर्फान भाई या नवास करते हैं उस तरीके का हो गोश्पूरी में हो हिंदी में हो अब मेरी कोशिश है कि हंदी में हो थोड़ा सा लोग बाहर निकल कर कलाकार बन गया है ऐसा लगाँ यह मेरी मात्र भाषा है, इस भाषा का मैं संबान करता हूँ, इस भाषा ने मुझे इस शेर में टिका की रखा है, अग्त है, जला है, लेकिन हम मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सब शेत्र बढ़े, और मैं उस तरीके के करदार करूँ जो मतलब केंदर में हूँ, यह बड़ी इच्छा है मेरी अब करने के उस तरह किसे हैं, हाला कि एक और है जो भोश्पूरी वाले पूरा नहीं कर रहे हैं, मैं बार बार कह रहा हूं, मैं डवल रोल करना चाहता हूं भोश्पूरी में बुलंदी के डैनी साब जैसे, बाप भी विलन, बेटा भी डैनी, मेरी बड़ी चाह एक बार मैं बाप बेटे का किरदार करू, बाप विलन हो, बेटा पॉसिटिव हूं, यह नहीं पूरी होरी राजेश, कोई नहीं दे रहा हूं, होगी, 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 पूरी होगी, यह एक सपना पूरा हुआ है, आपके यह दो सपने भी पूरे होंगे, इसका मुझे पूरा बरुसा है, यह नहीं अच्छा लगे गए, और जिस मतलब क्या बोले है, मतलब ग्रैविटी के साथ आप काम करते हैं, यह सपना जिस तरह पूरा हुआ है, बाकी दोनों सपने, और जो दूसरा सपना आपका जो बड़ा सपना है, वो भी बहुत जंदी पूरा होँगा, यही मेरा, मेरा, मेरी दुढ़ा है, और यही मैं चाहता हुग है, थाइंक्यू, थाइज आया, बहुत अच्छा लगा, याज, थाइक थाई, थाइक, थाइग थाई, थाइग थाइस सज्secondि मेरे पसीने चूट जाते हैं, थार राज एपाड़ी की महनत द बहुत मेंती बहुत मेंती है शुरू से बहुत मेंती है संजे भाई जब आप स्टार एक्टरों से मार खाते तो समझ में आता है जब नए नए एक्टर हिरो बनके आते हैं और वो जब उनको फाइट के बारे में पता नहीं होता और डूब्लिकेट यूज नहीं होता तो आप पैसे उनको समझाते हैं कि भाई देख समझ बुष के मार या जो भी कर वो आप क्या टेक्निक यूज करते हैं पहले मैं उनको फाइट करते हुए गुंडों से देखता हूँ अच्छा गुंडों से बैट जाता हूं और जब गुंडों से फाइट कर रहा होते हैं तो मैं लडवाओ मत तल्वार अलवार खुसादो पेट में या गोली लगा तो पंच मैं नहीं करूगा सक्षब नहीं करूगा क्योंकि रिसक पंच में होता है कि यह पंच में यह फाइट आता है अगर यह हल्का सा पंच यहां चला गया तो आपकी ना कहीए जवड़े में मुझ गया आपका मतलब करियर के साथ खिलवान हो जाएगा तो मैं उनके साथ बोल देता हूँ और मैं सीनियर एक्टर हूँ फाइट मास्टर को और भी काम करना होता है मेरे साथ आगे भी तो वो हिजदत भी करते हैं तो वो कुछ गड़े को आते हैं अच्छा रिस्की लग रहा है क्या मना भाई बहुत रिस्की लग रहा है मारमूर देगा भाई ठीक है कुछ करता हूँ एक तो वहां तलवार रखी होगी तलवार पकड़ेगी संजी बाई तुम्हारे पास आगे तुम तलवार पकड़े के उल्टा खुसाद होगे पेट में ऐसे करके मैं सीन निकाल लेता हूँ मैं आइडिया निकाल लेता हूँ मैं सिर्फ चुप-चाप क्लामेस के दिन बैठके सिर्फ उस एक्टर को हीरो को लड़ते वे देख रहा होता हूँ कि यह कितना खतरनाक है अगर मुझे लगता कि नहीं इस वेरे वुड़ फाइटर यह लड़ सकता है तो मुलता हूँ लड़ेंगी तो फिर लड़ता हूँ मुझे लड़ने से परेज नहीं है मैं नए हीरो पुराइने हीरो से मार खाने में मुझे कोई परहस नहीं है व्हाइट का नौलेज हो गुरू कि कई बार आपको छोट भी होगा आपको कही बार चोट बहुत बार लगई चोट लगी आंक मैं लगियती और पेट में हमेशा लगती है और फाइट होने की तिन दिन बार मैं के साथ होता है जब्लमेक्स होता है the बहुत बड़ा काम हो गया मेरे क्लामेक्स तक मैं डरा हुआ रहता हुँ आज भी क्लामेक्स में मैं डरा हुआ रहता हुआ भाइ आपने इतनी लंबी फिल्मे कीई आपने इतना अच्छा नाम आपका है तो आपको लगता है कि जो नाम हिंडी फिल्मों के विलन को मिलता है भौश्परी बिलिल को नहीं मिलता, कुछ ऐसा लगता है, आपको फिल होता है कभी-कभी. मुझे लगता है हिंदी और साउथ के बाद भोषपुरी का बहुत बड़ा नाम आता है. मैं आया था हिंदी करने, और हिंदी में मैंने बहुत काम किया है. अब ख्वाइश है कि मैं, और मुझे ऐसा लगता है कि वो जो ऊपर बैठा है, वो सारे रास्ते बनाता है. बिलकुल, बिलकुल. बिलकुल, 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 एक हमारे गेस्ट और है, सर्प्राइज बहुत देर से वेट कर रहे हैं, बस इसे आपको मिजवाता हूँ. बिलकुल, बिलकुल, तो सामत भाई कुछ आदे बताईए, आप भी एक बहुत अच्छा नाम है, इंडस्टी में. कुछ संजय भाई के बारे. तो वो क्या राज है, जो दिमाग में, विजय सर में एक चीज़ बताऊं, एक चीज़ जो होती हमेशा, एक एक एक्टर और एक केरेक्टर, दोनों आपस में अगर जो बात करते हैं, वो बात मैंने संजय भीया में देखिये. ये कई बार अकेले में कुछ से बात करते हैं. और जो एक्टर, केरेक्टर का अंतरद्वन्द होता है, ये वो चल रहा होता है, और उसके बाद दादा के बॉई हैं, हरी भीया, उनको एक आवाज आती है, चाय बना के लाओ. और वहाँ पे कहीं 108 रहती है किसी चीज में, कि ये जो जीन पिछला गया है, शायर ये थोड़ा सा 19 रह गया है, और अगले वाले को बहुत अच्छा कर रहा है. क्या बात? क्या है, कब मेरे भीच में से एक्टर और करेक्टर की वीचे बात चलने लगती है, सेट में ही बैटे-बैटे, और ये बीच आगता है, ये सीन में गड़बड कर दिया, मैं डिरेक्टर या किसी की तारीफ होता, कोई करता तो मैं सुन लेता हूं, लेकिन मुझे कमकि भी ल यह समर्थ ने समर्थ नहीं पख़ड़ा इस बात के बहुत मजाक उड़ाता है प्रवोच तो तीन बार मैने टोका और मैंने डांट खाई है पर वो जब उठ बुद बुद आते हुए से दिगी आते हैं मुझे समझ में आयता है अभी दादा कहीं लगे हुए हैं मpannt क के बीचक सीरह सोच रहा हैं, तो धॉस्त धॉस्वत नियुका है यूसमे भलत में महा बत कर दा हूं, अब करे लुकर रहा है कि लुतर के नहीं और थका सब्सक्राइग करें, बहुत है, बहुत दाद होता है, जो हधी नहीं, अपको पती नहीं चलेगा, आपको लगेगा मैं आपके सामने बैठा हूँ, लेकिन मैं सामने नहीं हूँगा आपके, मैं ट्रांस में जा चुका होता हूँ और मेरा दंद शुरू हो गया हुता है, अगर इन तीनों की किसी की परचाई निकल गई, बहले कितने बड़े विलन बन जाओ, कुछ नहीं होगा, अतालिया इनी लोग को मिलेंगी, क्या बात है, और सब्सक्राइब के साथ अगर जैसे राजा बाबू में मुझे भी फाइट वाले जो आपने जिक्र किया, उसमें दिनेश जी के साथ एक टेक्टर की फाइट है, अप्रेल का महिना और उत्तर परदेश में 46-47 टेंपरेचर, और पाश दिन वो फाइट चली है, मतलब देखके लगता था, मतलब दिनेश जी और संजय वहीया दोनों को सलूट है, और हमारे जो फाइट मास्टर से, कैमरा में थे, मतलब पूरी टीम, राजा बाबू में उस वक्त ऐसी लगी थी, उसके पहले माहौल बहुत अच्छा था वाजए, वारिश हुई थी, मतलब मुझे लगता है कि सब को हुआ था, acabarी टीमॉडब को हाथ में हरा था, कि मतलब मूझे लगता है कि सब को हुआ था, सब को हुआ था, सब को पूरी उमल फूराच में घ्ञान ही होदिती, तो आघमी Oprah हजाता था, Strawीará मैं बचाता, मोना निशा जी बची थी, उनका बॉआय, मेरा बॉआय, और प्रेम दुबे, पांच लोग बचाता, फिल्म ही अपने आप में बड़ी यादगार थी, और समर्थ को तो मैं जानता हूँ, मोपाल से ही, मतलब यह जानता हूँ, 6, 97, जी, जी, 96 में, और सबके मढ़ीया बात है, विजय सार, कि कहीं न कहीं, जब कुछ भी चीजों में बदलाव आया है, तो उस बदलाव वाले चोरहे पर हमेशा कंदे पे हाथ रखके यही खड़े मिले मुझे, मैं 98 में NSD का एक्जाम देने आया था, पहली बार मेरा नही हुआ, आदा खंटा इंटर्विव हुआ, पहली बार नहीं हुआ, थोड़ा सा मायूस हो गया था, तो कंदे पे हाथ रखा, चल, अगली साल देना, क्या होता है, ठीक है, नेरू सेंटर, नेक्स्ट येर फिर आए, फिर नहीं हुआ, तो बोले, सुन, जा ठेटर गर, मन हो, आजाना, नहीं तो ये तो रस्ता भूल जा, 2003 में आया, मैं आके भुझपुरी फिल्म है, सुजीद जी की बल्मा बड़ा नादान से लौंच हो के वहां करने लगा, ये सुनता था कि, संजब ये सीरियल वगरे कर रहे हैं, बाला जी में एक सीरियल अच्छा इस्थाफित नाम है, फिर बतलब इंडस्टी में सब ये जानते हैं कि मैं पिछले पांच या साथ साल से जानता हूं, लेकिन जबकि हम आई तिंग शाफ पच्छिस साल से जानते हैं, दूसरे में, और संजब ये हमेशा मुझे डाइक ते थे, बस 30 और फोन करते हो तुम, बागी और को बार बात होती है, जिसमें निंदा रस का पान होता है, गॉसिप के विला तो मज़ा भी नहीं आता नहीं होता है, जब तक फोड़ी गॉसिप नहीं हो, जो निंदा रस में जो रस है, वो रस किसी में नहीं है, और सबसे बढ़िया ये होता है, कि हमारी निंदा में कोई आह अगर थोड़ा सा गुस्ता वगेरे भी हुआ तो समझा भी देते हैं डांट भी देते हैं और हमें तुमने विलन उसी फिल्म में किया जो फिल्म मैंने छोड़ी तुम्हारे बोला हूं आ रहा हूं हाँ कुमार जी वो पहले फोकस पे हुटे थे उन्होंने एक फिल्म बना रहे थे पहली फिल्म थी शैद उनकी त्री नेतर उसमें में विलन संजय विया कर रहे थे शैद कुछ पैसों के डील थी या डेट की कुछ प्रॉब्लम होई संजय विया ने मना कर दिया मेरे पास फोन आया कि आप मिलने आ जाएगे मैं मिलने गया बोले रोल संजय जी कर रहे थे लेकिन अब संजय जी नहीं कर रहे हैं आप करेंगे क्या दूसरे दिन सुबह फोन आया एक बड़पन देखिये पॉजिटिव वाला कि चलो बेस्ट ओफ लग अच्छा है फिल्म घर की घर में आई बाहर नहीं गई यह बहुत अच्छी बात बहुत अच्छे से करना अच्छे से करना वेरी गुड जा तब तो फिर अपन चोड़े होगा चलो अब तो कोई टेंशन ही नहीं हम नेगेटिव करते हैं क्या वात बड़ी बहुत बड़ी बहुत बड़ी बहुत अच्छी बाते होती है यादे ताजा सफर उनको पता होता है मतलब आज तो वाकई में मतलब इतना बहत्रीन बात हुई महज भाई ने और राजेश ने मेरे लिए भी फेस्बुक में मतलब यह अलग तरीके का इंटर्व्य हुआ इतने लोग जो पीच में आए और बहुत बारीक बात है विजय तुम भी थेटर से हो कि हमारे को किरदा होले आपके बारे में क्या सोचते है और आपके दोस्त आपके बारे मेंं क्या इतनों ॏ इन संभी दोस्त के बारे में कहा है बुलाया तो यह पता चलता है करेक्टर समझ में आता है कि हां यह है अच्छा लगा अच्छा लगा ताक्यू अब मुझे लगता है थोड़ा आसान हो गया है बहुत सिंपल सा एक्जांपल दे रहा हूं जैसे आज हम लॉक्डाउन में हम कोई समान लेने दुकान में नहीं जा रहे है या दुकान दार कोई आ नहीं रहा है कोई हमारे पास कोई आते हैं ने लोग सेल्समैन या प्रोड़क्ट लेके अब मोबाइल पर सारी चीज़े हो रही है आप और करिए प्रोड़क्ट घर पहुंच गया है अब लोग हम लोग मैं आजम गड़ा और आप मुंबई कनेक्ट होगे इस टेक्निक का फाइदा आज की एक्टरों को मिल रहा है हमारे समय में यह टेक्निक नहीं थी हम फोटो लेके फोटों के बीचे नाम हाइट है इसे बनाता था यह यह कर दे उसके पर फोन का चित्र बनाता था और आगे नंबर लिखता था और कई दिनों तो पीपी नंबर था तब ज़्यादा मुश्किल था श्टेगल तब और जब हम सामने जाते थे तो हमें जिसे कहा जाना कि वह धिकार भी बहुत होता था आपको पता नहीं चलता कि सामने वाला क्या रियक्ट कर रहा है आपकी फोटो देख रहा है आज की डेट में तो मुझे मुझे लगता अब स्ट्रेगल ज्यादा आसान है संजय भाई चुकि हम लोग भी भोषपूरी के भोषपूर मतलब आजम गड़के हैं हमारी मात्रभाशा है संजय भाई जो दर्जा मिलना चाहिए भोषपूरी को कि आज हम सबपरिवार भोषपूरी फिल्में नहीं देख पाते कहां कमिया रह गई कब वो दिन आएगा कि जैसे हम लोग हिंदी फिल्मे सब परिवार देखने जाते हैं वो दिन कब आएगा चुकि आप एक सब्सक्ता बनेता है कहां पर कमिया है मुझे सा लगता है कि यह जो दूसरा दोर शुरू हुआ थीसरा दोर भोषपूरी का आफ्टर ससुरा और यह सारी फिल्में आई तो कहीं संजेब भाई का निटवर्क हां आ गया है हां ठीक ठीक हो के सब्सक्राइब कर दीजिए उसको दोस्त कुछ प्राब्लम आगे संजेब ही हमारे और बड़ी अच्छी बात चीत हो रही है इंगार बाते हो रही है जी संजेब है जी हां तो मुझे सा लगता है हेलो मुझे सा लगता कि हमने ही कुछ कमिया रही है हमने अपनी टार्गेट ऑडियंस बदल दी और वो ऑडियंस हमारे पास बहुत बड़ी संख्या में आ गई जो तार्गेट ऑडियंस थे हमारी जिस ऑडियंस को वो एंटर्टींमेंट चाहिए था चोह हम दे रहे थैं हम जो चाहरा रहे थे घो कि हम झो दे रहे थे आक्सक्त कर रहे थे या वो जो चाहरा है थो हम उनको दे रहे हैं तो यह audience बढ़ती गई और यह audience continue कर वह सालों तक थी तो हम ने उस audience की परवा ही नहीं की जो audience नहीं आ रहे हैं हाँ हम उस audience के परती बेपरवा हो गए जो घरों में रह गई जो निकली नहीं हॉल में क्योंकि हम जब हॉल में जाते थे तो हम देखते हैं तो हॉल तो मरा हुआ है हॉल तो खचा-खच है पैसे भी आ रहे हैं audience भी आ रही है तो फिर हम ने उस audience से क्या लिना देना हमारे हमको बाहर घेर रही है यह हमसे autograph ले रही है यह हमसे selfie ले रही है तो यह भी तो audience है ठीक है तुम नहीं यहां तो अपनी बला से घर पे रहो नहीं दिखाना हमको तुम को picture यह एक अलग तरीके के जिद maker के अंदर आ देगी मेकर समझ नहीं पाया कि audience बढ़ानी पड़ेगी यह audience जो अकेले फिम देखने आ रही है यह भी family वाली audience है बिलकुँ और हम वहीं चूके और धीरे-धीरे उस अब कोशिश हो रही है अब भी कोशिश नहीं अब हालात ऐसे हो गए कि अब कोशिश करनी पड़ेगी हमको अब सारा सेटलाइट पे आ गया है तो आपको जो आपको लगता था कि हॉल में लोग जिस पे ताली बारते थे सीटी मारते थे वह चीज़ें वह नहीं पसंद करेंगे तो आपको वह चीज़े काटनी पड़ रहे अब मुझे लगता है तब भी हमने अच्छा सिनेमा बनाया था अब हमें इस अब बनाया पड़ेगा जो घर में बैठके फिल्म देखती है बिल्कुल बिल्कुल आप फिल्मों के साथ साथ सीरियल में भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आगे भी करी रहे हैं तो आपको कौन सा पसंद आता फिल्में करने में बहुत मज़ा आता है कि अगर में जोंकरी नहीं की क्योंकि मजबूरी वाला काम नहीं करना है आफ मिलता है आपको करेक्टर में लैं एक्दमने ही मिलता, तो आपने बहुत सक्री राजनीत में उनका बढ़चर के हिस्सा लिया और साथ दिया तो हम क्या कभी भविश में ये सुनेंगे जानेंगे कि हमारे सन्जय बाबु भी राजनीते में आये और अच्छा नाम या और आगे बढ़े कभी कुछी हैं। राजनेता ना तो यह कम से कंवे से ज्दा का फासला है दोलों के बीच में तो वह थैसा है लिए वह वालों को में वह मोर्म हँती तो ने छेसे शचम्ष बेफifully में दिल वालों को में पहने व sms तो राजनीती दिमाग वालों के लिए है, अभिनाय दिल वालों के लिए है, बहुत फर्क है नेता और अभिनेता में, दिल और दिमाग का, तो मुझे लगता जब तक दिल कहेगा, तब तक दिल वाला काम करेंगे, जब दिमाग कहेगा, दिमाग वाला करेंगे, जब दिमाग आ रहा है यह system खतम होना चाहिए को कि सब लोग बहुत प्रभावित होते हैं कि मुझे असा लगता है कि पहली बात तो क्या है कि हमारे यह फिर association का problem associations जो हमारी है वो proper producer के साथ deal नहीं कर पाती है ऐसा हला कि मेरे साथ नहीं हुआ है लेकिन maximum लोगों के साथ होता है payment का problem बहुत बढ़ा इशू है हमारी industry बहुत बढ़ा बहुत बढ़ा इशू है इसमें क्या है पिस्ते technicians actor है मुझे ऐसा लगता है कि हमारी association है जो यह दावा करती है वह हमारे लिए उनके बीच में और producer के बीच में एक बहुत पारदर्शिता होनी चाहिए बहुत साब बात्चीत होनी चाहिए और यह समस्या दूर तो होनी चाहिए बहुत बढ़ी problem बिलकुल वह संजे भाई हमारे अगर है अगर हमारे फिल्म डेस्टी में परिवार बात का बहुत आरोप लग रहा है अभी आप देखी रहें सुन देएं तो क्या भोषबुरी फिल्म में भी ऐसा है परिवार बात का बहुत ज्यादा वहां पे है नहीं कहीं नहीं है बोषबुरी में बिलकुल नहीं है और एक्शुली बोषबुरी में बोषबुरी की बात करूँ तो बोषबुरी में बिलकुल नहीं है अभी इससे पहले समर्चत्रवेदी आये थे ये बोपाल के रहने वाले हैं इनको एज हीरो सुजीत कुमार हमारे बो परदेशी के मया क्या नाम था उसका और हमारे जो आयते बोषपुरी में यह वह भी फिल्म इनकी पहली तो जब एक मत्यपरदेश का बंदा बोषपुरी में कर रहा है ज़े हीरो कर रहा है ऐसे बहुत सारे नाम है विजय बाबू मैं आपको एक बात बता दू मेरा इस फिल् में आप बाहु बली हो नहीं चलोगे इस फिल्म में आरक्षन नहीं चलता यहां सिर्फ तेलेंट चलता है और कोई आपके टेलेंट को कितने दिन चुपाएगा सर आज आप इंडस्टी में देख लीजिए चले मैं हिंदी की बात करता हूं अंश्मान खुराना कौन से बिलकुल, बिलकुल, super hit film होती है, इनको सलमान खान की audience से compare मत करिये लेकिन इनकी अपनी audience है, जो इनके नाम से film देखने जाती है, तो आप कहा परिवारबाद की बात कर रहे हैं साहब, ये नाकाम लोगों की धाल है, ग्रूपिजम नेपोडिजम इस सब कुछ नहीं सर जिसमें टैलेंट है तो आप निकलो गया बिल्कुल फैक्ट और कई स्टार के बच्चे देखें नहीं क्या होता है सर आदमी अपने अपर दोश नहीं लेता कि गुरू हम में कमी रही हम मौके को यूज नहीं कर पाए हम गवा जालंसी होती है तो वो एक् impossence होता है और रियाज नहीं करना चाहता वो हो सिर्फ शारूक खन ऑनना चाहता है बस आप पांच मनट बार करी एक्टिंग के बारे में, उनको पते नहीं होगा कि एक्टिंग के बारे में बात क्या होता है, एक्टिंग की भी exercise होती है, अच्छा, हमने तो सुना गायक लोग रियास करते हैं, दांसर लोग करते हैं, एक्टर भी रियास करता है, अच्छा, तो सर, जितने ये इजम के ढाल लोग लगाते हैं, वो या तो कमजोर एक्टर होते हैं या आलसी एक्टर होते हैं, कहीं कुछ नहीं है सर, खुला मैदान है, आप में दम है, आजाओ गुरूप, आजाओ, बिल्कुल, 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 संजे भाई, नए लोग जो इस फिल्ड करा लोगा, उनके बारे में कोई message positive दीजिए कि भाई, ऐसा नहीं है, जैसा आप समझते हैं, जी, सर, वो जो बात कहें, बहुत-बहुत बड़ी बात कहीं, बिल्कुल, आपने, यह जो हमारा समाज कहता है, आरे, नकारा हो, ससुरा कोछ ना करता ले जाता है, अपने सत्वा यह क्या acting करा है था, अरे, मतलब हमारा सोसाइटी क्या सोचती है, acting सबसे नकारा लोग करते हैं, जो कोई नहीं कर सकता है, जीवन में वो acting करेगा, अरे, आपको सौख लगता है, सर, जे, पान लगाने वाला, कथा लगाते लगाते बुलता है, यह बया, आरे, तनी, हम रोल अरे, बहुत इरिटेशन होता है, क्या समझते है, acting को, यही लोग है, जो use होते है, misuse होते है, लोगों से ठगे जाते हैं, और इसलिए मैंने, कि कल को मेरे पापा ने बड़ी ची बात गए थी, बेटा, कोई यह न कहे, कि तुम पढ़ने में बेकार होते है, इसलिए एक्ट सरुस्कित literature से किया, और पढ़ाई complete करने के बाद bomb में आया, कि कल को कोई कहे, तो यह न कहूं कि बास, अरे यार पढ़ नहीं पाया, इसलिए actor बगे, नहीं, पापा कहें, बेटा, पढ़े लिए actor बनो, पढ़ाई पहले qualification, पहले complete करो, तुम जाओ, मैं नहीं रोपूँ ग लेकिन हमारी society और उन सब लोग के लिए, जो लोग गाउ में बैठके, जो अभी मुझे सुन रहे हैं, या जो लोग गाउ में बेखते हैं, एक तो आज कल Facebook और Instagram पे लोग ऐसा message करते हैं, आप से कुछ जरूरी बात करनी है, आपको messenger पे message दिया है, औरे कवन जरूरी बात कर है, जवन तो अमके कोने में बुलावत होगा, आप आसान रास्ता पूछना चाहते हैं, आप चाहते हैं, चाहते हैं, सन्जेपांडे क्यों help करेगा आपि इसमें shortcut कुछ नहीं है, शौटकट चाहते हैं आप, आप acting का यह नहीं आता है, आपने हलके में ले रखा है, आपको एक्टिंग को हलुआ समझते हैं जिस विदा के लिए मैंने अपनी जिंदगी के 15 साल गवा है तो एक्टिंग हलुआ नहीं है दोस्त मैंनत करो रास्ता मुझसे मत पूछना एक गल्फेंड रखते हो तो उसको चिट्थी कैसे पहुंचाया जाए मैसेज का पैसे पहुंचाया लगाते हो या बाबुची से पूछते हो जुगार खुदी लगाते हो ना बड़ी कड़ी बात कह रहा हूं मुझे बहुत सभी बहुत सभी यह लोगों का भ्रम ठूटा चाहिए अब लेकिन एक्टिंग बार में बहिया कोई रास्ता बताईए बहिया बताईए कैसे जाया दोस्त इमा डारी से महनद करिए और पूछीे कि हम कोई नीं बताने आया था पता करिए जब आप अमेरिका की खबर बैटके गाउं में ले सकते हैं तो इंडिया में क्या हो रहा है आपको बताना पड़ेगा कि अक्तर कैसे बना जाता है तो वह पता आप करिए आप बुम्माई आईए आपके अंदर टैलेंट होगा किसी संजय पंडे की जरूत नहीं है आपको 75 लोग खड़े हैं काम देने के लिए दोस लेकिन पहले मैंनत कर लो बस इतना ही बोलूगा मैं बहुत से बिलकुल बिलकुल अंतिव प्रस्ण यह है कि आज करोना काल में हर जन मानस हो चाहे अपनी इंडेस्ट्री के लो बहुत डिप्रेशन में उनके लिए कोई प आर्थिक, फैनेंशियल प्रॉब्लम बिलकुल आप आर्थिक रूप से टूटे हैं क्योंकि लगबख 5-6 महिनी से लोगों का काम बंद है और हम सरकारी हम सरकारी या प्रेवेट जॉब नहीं करते हैं कि हम घर पे बैठके भी पैसा हमें तंखाव मिलेगी या हमारी लाइन कि आदर काम और मुझे असमादाका और ममसादाव की आधा गाता है। बैतर हो इस समय का सदुप्योग करें अगर आप उम्में में नहीं रह सकते आप गाउं में थे कुछ लोग चले गए मुझे लगता बहुत अच्छी बात अपने लोग के बीच में गया है और दुबारा चुकि बहुत जल्द सब कुछ open हो रहा है और सब बारबल हो जाएगा आपको आर्थी ग्रूप से कमजोर कर गया है आपका टैलेंट थोड़ी लेकर चला गया तो आपके अंदर है ना वो थोड़ी करोन बाउन आ उठा के ले गया कि आरे चलो आय तो फैसा तुन हो लेगा यह तो आपका अपका है थोड़ा होल्ड करिए पेशेंस रखिये यार जब जान लीजी आप लूड कि जब आंधेरा बहुत तेज होता है तो शमझ जाना की केरण फूटने वाली है। यह सच है कुदरत का कि जिस वक्त अंधेरा बहुत घंदा होता है उसके बाद ही सुबह की पहली केरण फूटती है। तो अगर लग रहा है अंधेरा घंदा है तो माल लो सुबह होने वाली है। झाल